Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Unrivaled medicine god chapter 861 से 870। यह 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 दिल को निगल जाने वाला कीड़ों का झुंड है। यान जून की निगाहों में निराशा के भाव झलक रहे थे। दिल निगलने वाले कीड़ों ने उन्हें पहले ही घेर लिया था। यहां तक कि अमर भी संभवतः बाहर नहीं उड़ सकते थे। लियू यूशेन को भव्य तमाशे देखने की भी आदत थी, लेकिन इस समय उसकी खोपड़ी झुनझुनी से बच नहीं सकी। हृदय भक्षी बग झुंड की इतनी संख्या, भले ही उसके तीन सिर और छह भुजाएं हों, उसके पास उनसे बचने का कोई रास्ता नहीं था। मिहिर की नजर फिलहाल हार्ट डिवाउरिंग बग झुंड पर टिकी थी, लेकिन अचानक उसे महसूस हुआ कि किसी ने उसके पैर को पकड़ लिया है। देखने के लिए अपना सिर नीचे किया, यह छोटी लड़की यान लिंग थी। मिहिर थोड़ा मुस्कुराया और बोला, लिंगेर, क्या तुम डरे हुए हो? लिंगेर ने प्यार से अपना सिर हिलाया और कहा, बिग ब्रदर मिहिर के साथ लिंगेर को डर नहीं लगता। अच्छी लड़की। मिहिर ने लिंगेर के छोटे से सिर को धीरे से रगड़ा और प्यार से कहा, मैं नहीं मानता कि छोटे कीड़ों का झुंड हमें खा सकता है। दो भाइयों, संगठित हो जाओ और मेरे लिए हानिकारक कीड़ों के इस समूह को नष्ट कर दो, लियू यूशेंग गुस्से से चिल्लाया। सी ग्रीन मर्सिनरी ग्रुप के सभी मार्शल कलाकार सौ लड़ाइयों के अनुभवी थे। शुरुआती सबसे घबराहट का अनुभव करते हुए वे बहुत जल्दी शांत हो गए। कीड़ों के इतने बड़े झुंड से निपटना स्वाभाविक रूप से सरणी संरचनाओं का प्रभाव सबसे अच्छा था। अन्यथा इन कीड़ों द्वारा अलग अलग घेरा जाना और एक एक करके परास्त होना यह भयानक होगा। मिहिर का रुकने का इरादा नहीं था। यदि लियू यूशेंग वास्तव में इन दिल को निगलने वाले कीड़ों से निपट सकता है तो वह स्वाभाविक रूप से फिर से कोई कदम उठाने के लिए अनिच्छुक होगा। ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप स्पष्ट रूप से सरणी संरचनाओं से बहुत परिचित था। केवल समय की कई सांसों का उपयोग करके सरणी का गठन पहले ही किया जा चुका था। मिहिर की आंखें हल्की सी चमक उठीं और इस ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप को बिल्कुल अलग रोशनी में देखने लगा। सरणी निर्माण के इस सेट को स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन कहा गया। गठन के गठन के बाद मार्शल कलाकारों के बीच एक प्रकार की काल्पनिक प्रतिध्वनि बनेगी और वहां से उनकी प्रत्येक ताकत में अत्यधिक वृद्धि होगी। इसके अलावा मार्शल कलाकारों का समूह जादू करने के लिए हाथ मिला सकता है, जिससे सरणी निर्माण की शक्ति काफी बढ़ जाती है। मिहिर ने कुछ देर तक देखा। सरणी निर्माण का यह सेट स्थापित किया जा रहा है। भले ही फेजलेस रियलम मार्शल आर्टिस्ट इसे तोड़ना चाहते हों, उन्हें भी काफी प्रयास करना पड़ा। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप को लुओ डिंग शहर में सबसे मजबूत कहा जाता था। ऐसा लगता है कि यह अकारण नहीं था। दरअसल एक बार जब जादू सक्रिय हो गया तो उसने तुरंत उन दिल को निगलने वाले कीड़ों को बाहर अलग कर दिया। बहुत सारे हृदय भक्षी कीड़े इस जादू में ऐसे गिरे जैसे पतंगे आग में गिर जाते हैं। लेकिन जैसे ही उन्होंने जादू को छुआ, चकाचौंध कर देने वाली रोशनी से एक बड़ा झुंड मर गया। यह दृश्य देखकर यान जून का दिल आखिरकार वापस आ गया। राहत की लंबी सांस लेते हुए उन्होंने प्रशंसा की, बड़े भाई लियू वास्तव में प्रभावशाली हैं। इस यात्रा पर ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप को काम पर रखना वास्तव में इसके लायक है। लियू यूशेन को भी खुद पर गर्व था और उन्होंने कहा, हे यह कहने की जरूरत नहीं है।
हमारे ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप को हमारी वर्तमान स्थिति में लाने में सक्षम होने के लिए हमारे पास कोई अंतिम ट्रंप कार्ड क्षमता कैसे नहीं हो सकती है? हमारे साथ यहाँ भाइयों का यह समूह, यह भी बेकार है, चाहे इनमें से कितने भी कीड़े क्यों न हों। स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन की ताकत असाधारण थी। इसने बड़ी संख्या में हृदय भक्षी कीड़ों को बहुत शीघ्रता से नष्ट कर दिया। लेकिन ये बग बहुत ज़्यादा थे। इसे पूरी तरह खत्म नहीं किया जा सका। ये कीड़े स्पष्ट रूप से मृत्यु के प्रति निडर और निडर नहीं थे। यह देखकर कि वे जादू को तोड़ने में असमर्थ हैं, उन्होंने तुरंत हमले रोक दिए और जादू के बाहर चारों ओर चक्कर लगाने लगे। अचानक उन कीड़ों को किसी प्रकार की उत्तेजना महसूस हुई और वे वास्तव में एक दूसरे को काटने लगे। जब मार्शल कलाकारों ने यह दृश्य देखा तो वे आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सके। हाँ हाँ ये कीड़े वास्तव में क्रूर स्वभाव के हैं। हमारे जादू को तोड़ने में असमर्थ होने पर उन्होंने वास्तव में एक दूसरे को मारना शुरू कर दिया। किसी ने मज़ाक उड़ाते हुए कहा, जब ये कीड़े काटने लगे तो उन्होंने अपने साथियों के प्रति जरा भी दया का भाव नहीं दिखाया। बहुत जल्द हृदय भक्षी कीड़ों का एक बड़ा झुंड अपने ही साथियों के काटने से मर गया। लेकिन जब मिहिर ने ये नज़ारा देखा तो उसकी नज़रें बुरी हो गईं। हर कोई अपनी सावधानी कम मत करो। ये दिल भक्षी कीड़े एक दूसरे को काट रहे हैं। यह उनकी दूसरी प्रकृति नहीं है, बल्कि इसलिए कि कोई है जो उन्हें विकसित होने के लिए नियंत्रित कर रहा है। हृदय भक्षण करने वाले कीड़े मानव रूप धारण करने में असमर्थ हैं, लेकिन अपने साथियों को खाकर विकसित होने में सक्षम हैं। रैंक में वृद्धि के साथ साथ सार ऊर्जा के प्रति उनका प्रतिरोध भी नाटकीय रूप से बढ़ जाएगा। मिहिर ने गंभीर स्वर में कहा। मिहिर बिल्कुल एक पागल आदमी की तरह था। जैसे ही उन्होंने समझाना समाप्त किया, उन हृदयभक्षी कीड़ों द्वारा उनके कई साथियों को निगल लेने के बाद उनकी ताकत अचानक आसमान छूने लगी। इससे हृदयभक्षी कीड़ों की संख्या बहुत कम हो गई, लेकिन गुणवत्ता में बड़े अंतर से वृद्धि हुई। लियू यूशेंग की अभिव्यक्ति बदल गई और उन्होंने कहा, सावधान, वे हमला करने जा रहे हैं। मार डालो। इस बार हार्ट डेवोरिंग बग्स जिनकी ताकत में बड़ा सुधार हुआ था, विफलता के बाद नए प्रयास के साथ वापस आ गए। ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप ने जादू को नियंत्रित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, हृदय भक्षण करने वाले कीड़ों पर बेतहाशा बमबारी की। फिर भी उन हृदयभक्षी कीड़ों के शरीर वास्तव में थोड़ा सा हिल गए और सीधे जादू के शीर्ष पर गिर गए। हिस हिस हिस। हृदय भक्षण करने वाले कीड़े वास्तव में जादू स्थापित करने के लिए उपयोग की जाने वाली सार ऊर्जा को निगलने लगे। इस दृश्य को देखकर लियू यूशेंग और यान जून की अभिव्यक्ति बहुत बदल गई। क्या ये दिल निगलने वाले कीड़े कुछ ज़्यादा ही भयानक नहीं थे? हिस हिस हिस। अधिक से अधिक हृदय भक्षी कीड़े जादू पर कूद पड़े। जादू देखते ही देखते काला आकाश बन गया। घबराहट के कारण लियू यूशेंग के चेहरे से पसीना बह रहा था। वह व्यूह रचना को हटाना चाहता था, लेकिन इस समय व्यूह रचना को हटाना मौत की तलाश करने से अलग नहीं था। बूम! ठीक इसी समय ऐसा लग रहा था मानो सारा संसार जगमगा उठा हो। मंत्रमुग्धता पर सचमुच एक प्रचंड ज्वाला जलने लगी। भनभनाहट भनभनाहट। इस समय वस्तुतः सभी हृदय भक्षी कीड़े मंत्रमुग्धता पर एकत्रित थे। यह आग अत्यंत अचानक भड़क उठी, जिससे सभी हृदय भक्षी कीड़े एक ही बार में जल गए। हृदय भक्षण करने वाले कीड़े धीमी आवाज़ में चिल्लाने लगे, जिसे सुनकर लोग डर से कांपने लगे। यह ज्वाला अत्यंत भयंकर थी, हड्डी तोड़ने वाले कीड़े के समान प्रतीत होती थी। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उन हृदयभक्षी कीड़ों ने कितना संघर्ष किया, वे मुक्त नहीं हो सके। अंततः वे राख में बदल गए।
हालाँकि वे हृदय भक्षी कीड़े पहले ही सफलतापूर्वक विकसित हो चुके थे, इस लॉ के नीचे उनमें विरोध करने की थोड़ी सी भी ताकत नहीं थी। लियू युशेंग और यान जून ने इस दृश्य को अचंभित होकर देखा, दोनों कुछ हद तक अजीब थे। आग की चमक उनके चेहरों पर चमक रही थी, रोशनी बिखेर रही थी, लोगों को अंदर तक झकझोर रही थी। ईबड़े भाई लियू, क्या यह आग आपके भाड़े के समूह द्वारा लगाई गई थी? यान जून ने धीरे से पूछा। लियू यूशेंग स्तब्ध रह गए, फिर तुरंत जोर से हँसते हुए उन्होंने कहा, हाँ हाँ हाँ, ओ बेशक। अभी अभी मैंने जानबूझकर दुश्मन को कमजोरी दिखाई। यह उन सभी को एक ही झटके में गोल करने के लिए खींचने के लिए था। यह कैसा है मालिक यान? क्या यह आग अभी भी निष्क्रिय है? यान जून ने यंत्रवत अपना सिर हिलाया और प्रशंसा के साथ आ भरी, बड़े भाई लियू वास्तव में दुर्जेय हैं। यदि हम इस यात्रा से सुरक्षित लौट सकें तो आपके भाड़े के समूह के इनाम में तीस परसेंट और जोड़ दिया जाएगा। हालाँकि लियू यूशेंग को नहीं पता था कि क्या हो रहा है, यह परिणाम बिल्कुल वैसा ही था जैसा वह चाहता था। इस चौंकाने वाली आग ने वास्तव में सीधे तौर पर उनके पारिश्रमिक में तीस परसेंट की वृद्धि कर दी। ये नजारा देखकर मिहिर बस हल्का सा मुस्कुरा दिए और श्रेय लेने के लिए आगे बढ़ने का उनका इरादा नहीं था। पहले सबका ध्यान हार्ट डिवोरिंग वर्ड्स पर था। उन्होंने इस तथ्य का फायदा उठाया कि हर कोई ध्यान नहीं दे रहा था और चुपचाप सफाई करने वाले सैंडल सेक्रेड फ्लेम को सरणी संरचना में डाल दिया। एक टियर सात क्लींजिंग सैंडल सेक्रेड फ्लेम वह कैसे हो सकता है जिसे ये दिल भक्षण करने वाले कीड़े झेल सकते हैं? इसके साथ ही वह सीधे तब तक जलता रहा जब तक कुछ भी नहीं बचा। इस तरह का उपाय केवल मिहिर ही कर सकता है और वह भी बिना किसी का ध्यान आकर्षित किए। वह इस स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन से बहुत परिचित थे। हालाँकि यह इन मार्शल कलाकारों के साथ सहयोग करने का उनका पहला अवसर था, यह सहज था। यहाँ तक कि लियू यूशेंग को भी इसका पता नहीं चला। इतनी जल्दी खुश मत होइए। इन हृदयभक्षी कीड़ों को किसी के द्वारा नियंत्रित किया जाना चाहिए। इससे उन्हें जलाने से अपराधी शायद सामने आ जाएगा, मिहिर ने चेतावनी दी। मिहिर की आवाज अभी धुंधली भी नहीं हुई थी कि एक आदमी सबकी नजरों के सामने आ गया। यान जून ने कड़वी मुस्कान के साथ कहा, मास्टर ये क्या हम अब और नहीं कह सकते? यदि आप बात करते रहेंगे तो आप किसी प्रकार के अस्तित्व को भड़का सकते हैं। लियू यिशेंग ने भी बड़बड़ाते हुए कहा, मास्टर ये क्या हम कुछ देर के लिए अपना मुंह बंद रख सकते हैं? तुम जो भी कहोगे सब सच हो जाएगा। इस दर पर हम जीवन भर उस स्थान तक पहुंचने के बारे में भूल सकते हैं। मिहिर स्तब्ध था। तभी वह भी होश में आ गया और शर्मिंदगी से कहने से खुद को नहीं रोक सका, हूं हूं, मैं बात करना बंद कर दूंगा। जब दुश्मन सामने आया तब से ऐसा लग रहा था कि साजिश की पूरी दिशा मिहिर ने ही बनाई थी और वह दृष्टा बन गया। उन्होंने जो भी कहा सब सच हो गया। यान जून और लियू यूशेंग को इसके बारे में पहले से ही स्पष्ट रूप से पता चल गया था और वे मिहिर से शिकायत करने से खुद को नहीं रोक सके। वे स्वाभाविक रूप से नहीं जानते थे कि यदि मिहिर नहीं होता तो उनके पास यहाँ शिकायत करने का जीवन ही नहीं होता। अचानक प्रकट हुए इस आदमी की नजर भयावह और क्रूर थी। उसके चेहरे पर चाकू का निशान भी था। एक नजर देखने पर साफ लग रहा था कि वह कोई अच्छा इंसान नहीं है।
लेकिन यह व्यक्ति केवल आठवें स्तर का स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र था। इससे लियू युशेंग और बाकियों को अधिक सहजता महसूस हुई। आठवें स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र के खिलाफ लियू युशेंग ने खुद को इतना बड़ा बना लिया कि वह किसी से नहीं हारेंगे। इसके अलावा उनके विचार में इस व्यक्ति को बग्स को नियंत्रित करने में अधिक सशक्त होना चाहिए। उसकी युद्ध शक्ति मजबूत नहीं होनी चाहिए। मेरे सभी ब्लड सेबर टैन सी हार्ट भक्षण करने वाले कीड़ों को जलाकर मारने की हिम्मत करने के लिए क्या आप सभी हिसाब के लिए तैयार हैं? जख्मी चेहरे वाले आदमी ने ठंडे स्वर में कहा। जैसे ही ये शब्द सामने आए, लियू यूशेंग और यान जून के भाव काफी बदल गए। आप आप रक्त कृपान टैन सी हैं, जिसने दस साल पहले लुओडिंग शहर के पूरे झांग परिवार का नरसंहार किया था। लियू युशेंग अतुलनीय रूप से आश्चर्यचकित थे। तलवार पकड़ने वाला उसका हाथ अस्वाभाविक रूप से कड़ा हो गया। स्पष्ट रूप से इस ब्लड सेबर टैन सी के भयंकर नाम ने लियू युशेंग को डर पैदा कर दिया। जब मिहिर ने स्थिति देखी तो वह भी बहुत उत्सुक हुआ। लियू युशेंग को ऐसा प्रतीत हुआ जैसे उसे किसी चीज का डर नहीं है और किसी का भी डर नहीं है। वह वास्तव में अपने सामने इस जख्मी आदमी से बहुत भयभीत था। क्या यह जख्मी आदमी बहुत प्रभावशाली है? मिहिर ने ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप के मार्शल आर्टिस्ट से पूछा। उस व्यक्ति के हाव भाव भी बहुत अच्छे नहीं थे। उन्होंने गंभीर स्वर में कहा, दस साल पहले ब्लड सेबर टैंसी केवल छठे स्तर का स्वर्ग ज्ञानोदय था, लेकिन उसने लोडिंग शहर के 200 से अधिक लोगों के पूरे झांग परिवार का नरसंहार किया था। किसी को यह जानना होगा कि झांग परिवार लोडिंग शहर में एक महान परिवार था। केवल नौवें स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र में दो लोग थे। आठवें स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र में भी कई लोग थे। टैंसी ने अकेले अपनी ताकत से उन सभी को मार डाला। क्या आप कहेंगे कि यह प्रभावशाली है या नहीं? उस मार्शल आर्टिस्ट ने तो ये भी सोचा था कि ये सुनकर मिहिर को बहुत बड़ा झटका लगेगा। कौन जानता था कि मिहिर ने लापरवाही से बस ओह कह दिया, फिर आगे कोई कार्रवाई नहीं हुई। इस टैंसी को सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझना चाहिए था, इसीलिए वह इतना दुर्जय होगा। अब जबकि दस साल बीत चुके थे, टैंसी पहले से ही आठवें स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र में विकसित हो चुका था, उसकी ताकत नई ऊंचाइयों को छूने के लिए बाध्य थी। यदि लियू यूशेन मेल खाता है तो यह वास्तव में काफी परेशानी भरा था। सर्वोच्च सच्चे इरादे कोई गोभी नहीं थे जिन्हें कोई भी समझ सके। हालांकि लियू यूशेंग मजबूत था, फिर भी वह सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने से थोड़ा दूर था। एक ही साधना क्षेत्र में होने की परिस्थितियों में लियू यूशेंग बिल्कुल भी टैंसी से मेल नहीं खाता था। लेकिन यह देखकर टैंसी ने मिहिर को अराजक शैतान सागर के मार्शल कलाकारों की ताकत का प्रत्यक्ष एहसास भी कराया। यह स्थान अराजक शैतान सागर के सीमावर्ती क्षेत्रों में ही था और वहां पहले से ही टैंसी जैसा विशेषज्ञ मौजूद था। गहराई में आगे बढ़ने पर उसका सामना कुछ दुर्जेय पात्रों से हो सकता है। अरे, ऐसा लगता है कि मेरा टैंसी का नाम अभी भी कमजोर नहीं है। चूंकि आप मेरा नाम जानते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि मैं जीवित बचे लोगों को कभी पीछे नहीं छोड़ता, है ना? क्या आप लोग स्वयं कार्रवाई कर रहे हैं या मुझे ऐसा करने दे रहे हैं? टैंसी ने ठंडी मुस्कान के साथ कहा। लू युशेंग की अभिव्यक्ति बदल गई और उन्होंने कहा, हमने कभी भी आपके सम्मानित स्व को उत्तेजित नहीं किया है। यह आपका सम्मानित व्यक्ति ही था जिसने हमारे व्यापार कारवां पर हमला करने के लिए आने वाले हृदय भक्षी कीड़ों को नियंत्रित करने की पहल की थी। दबंग होने की क्या जरूरत है?
तुम्हारा मतलब यह है कि मेरे दिल को निगलने वाले कीड़े इसी तरह व्यर्थ मर गए। इन दिल को खा जाने वाले कीड़ों को तैयार करने के लिए इस टैन ने काफी कीमत खर्च की, जिससे इस क्षेत्र के सभी लोग लगभग मारे गए। अब आप लोगों ने वास्तव में उन्हें जलाकर मार डाला। क्या ऐसा हो सकता है कि आप अब भी इसमें शामिल न होना चाहें? टैनसी ने ठंडे स्वर में कहा। लियू यूशेंग की अभिव्यक्ति काफी बदल गई और उन्होंने कहा, यह इस क्षेत्र की सभी सेनाएं आपके द्वारा मार दी गईं। लियू यूशेंग अभी भी उत्सुक थे। मूलतः इस स्थान तक चलते हुए बहुत पहले ही लोगों को बाहर कूदते हुए आना चाहिए था, लेकिन रास्ते में यह असामान्य रूप से शांतिपूर्ण था। क्या क्या ऐसा हो सकता है कि आप अब भी उनसे बदला लेना चाहते हो? ठीक है, काफी बकवास कही जा चुकी है। मैं तुम्हें अभी तुम्हारे रास्ते भेज रहा हूं। टैनसी ने तुरंत एक कदम उठाया और वास्तव में उसे थोड़ी सी भी हिचकिचाहट नहीं हुई। गठन में लियू यूशेंग को पता था कि उसका कोई मुकाबला नहीं है। एक जोरदार चीख के साथ स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन तुरंत बन गया। बूम! एक खून के रंग की कृपाण रोशनी भव्य सरणी पर गिरी और वास्तव में तब तक जादू करती रही जब तक कि वह लड़खड़ाने नहीं लगी। यहां तक कि लियू यूशेंग और अन्य लोग भी अस्थिर रूप से लड़खड़ा रहे थे। यह यह इतना मजबूत कैसे हो सकता है? जैसा कि उसने कहा, लियू यूशेंग डर से पीला पड़ गया। अभी वह झटका वस्तुतः टैनसी के अकेले अपनी ताकत से उनके पूरे ग्रीन सी भाड़े के समूह पर विजय पाने के बराबर था। इस प्रकार की ताकत ऐसी थी जिसकी कोई कभी कल्पना भी नहीं कर सकता था। केवल आठवें स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र में लियू यूशेंग और टैनसी के बीच असमानता वास्तव में बहुत अधिक थी। टैनसी भी यह देखकर थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ कि वह एक झटके में सफल नहीं हुआ और बोला, मैं वास्तव में यह नहीं बता सकता कि आपके छोटे भाड़े के समूह में अभी भी थोड़ी क्षमता है, लेकिन अगले हमले में आप लोगों को सावधान रहना होगा। बस थोड़ा सा आश्चर्य हुआ, बस इतना ही था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन कितना शक्तिशाली था। उन्होंने टैनसी ने भी इसे अपनी दृष्टि में नहीं रखा। बड़े भाई लियू, यह हमें क्या करना चाहिए? जैसा कि उसने कहा, यान जून की अभिव्यक्ति बहुत बदल गई। लियू यूशेंग की अभिव्यक्ति बेहद बदसूरत थी। दांत पीसते हुए उसने कहा, और कोई चारा नहीं। इस टैनसी का भयंकर नाम प्रसिद्ध है। उसके हाथों से कभी कोई जीवित नहीं बचा। जीना है तो एक ही बार में सब कुछ दांव पर लगा सकते हैं। हाँ हाँ हाँ, एक ही बार में सब कुछ दांव पर लगा दें। ऐसा लगता है कि आप लोग काफी समय से अराजक शैतान सागर में प्रवेश नहीं कर पाए हैं। आप वास्तव में नहीं जानते कि यह टैन पहले से ही पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के नवीनतम अंक में स्थान पर है, टैनसी ने हंसते हुए कहा। ऐसा लगा मानो टैनसी ने कोई हास्यास्पद बात सुन ली हो। वह हंसा, लेकिन बाकी लोग नहीं हंस सके। मिहिर ने भी हल्के से आश्चर्य प्रकट किया। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा की प्रतिष्ठा उसने स्वाभाविक रूप से पहले सुनी थी। यह सूची हेवेंस सीक्रेट टावर की कैओटिक डेविल्सी शाखा द्वारा प्रकाशित की गई थी। हर आधे साल में एक अंक, स्वर्ग और पृथ्वी में विभाजित दो उद्घोषणाएं। हेवन कार्नेज उद्घोषणा में जो दर्ज किया गया वह सभी चरणहीन दायरे के मार्शल कलाकार थे। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा में जो दर्ज किया गया वह सभी स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र के मार्शल कलाकार थे।
सूची में शामिल होने वाला कोई भी मार्शल कलाकार उसी क्षेत्र में अत्यंत दुर्जेय मार्शल कौशल वाले लोग होंगे। उसी क्षेत्र के विशेषज्ञों का सामना करते हुए यह वस्तुतः सभी तत्काल हत्याएँ थीं। अराजक शैतान सागर में प्रत्येक मार्शल कलाकार को स्वर्ग और पृथ्वी पर दोहरी उद्घोषणा प्राप्त करने में सक्षम होने पर गर्व था। जैसा कि टैनसी ने कहा, लियू यूशेंग, वे सभी पहले से ही आधे साल तक अराजक शैतान सागर में प्रवेश नहीं कर पाए थे और इस बात से पूरी तरह अनजान थे कि टैनसी ने वास्तव में इस आधे साल के भीतर पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा में अपना वध कर दिया था। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा पर एक विशेषज्ञ का सामना करते हुए लियू यूशेंग वे सभी अभी भी भाग्यशाली होने की मानसिकता कैसे रख सकते हैं? इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि यह टैंसी परेशानी भरा और निर्दयी है जो लोगों को बाहर निकलने का रास्ता नहीं देता है। भले ही उन्होंने उससे विनती की, फिर भी वह संभवतः लोगों के इस समूह को जाने नहीं दे सका। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वे व्यापारिक कारवां आश्चर्यजनक रूप से गायब हो गए। इतने बड़े अशुभ तारे के रहते हुए उनके जीवित रहने की संभावना कैसे हो सकती है? इस बार यह टैन कोई और मुक्का नहीं मारने वाला है। आप लोगों को अपनी पूरी ताकत लगानी होगी, टैन सी ने क्रूर अभिव्यक्ति प्रकट करते हुए अपने होंठ चाटे। ज़ाहिर है, अगला हमला बिजली जैसा झटका होगा। भाई बंधु, अपनी ठुड्डी ऊपर रखो। इस आदमी से निपटना आसान नहीं है। लियू युशेंग ने गंभीर चेहरे के साथ कहा, पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के विशेषज्ञ, चाहे उन्हें कितनी भी गंभीरता से लें, वे अति नहीं कर रहे थे। यदि उसके पास सहायता के लिए स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन नहीं होता तो वह निश्चित रूप से अभी घूमता और दौड़ता। निःसंदेह वह बच सका या नहीं, यह दूसरी बात है। ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप के सदस्यों को स्वाभाविक रूप से यह भी पता था कि पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा का क्या मतलब है। टैंसी के बिजली जैसे झटके से निपटने के लिए सभी ने अपना उत्साह 120 परसेंट बढ़ा दिया। एक क्षण के लिए जादू ने एक शानदार वैभव बिखेर दिया। इसकी ताकत पहले से भी ज़्यादा लग रही थी। टैंसी ने लियू युशेंग और कंपनी के कार्यों को उदासीनता से देखा और बिल्कुल भी चिंतित नहीं था। यह सरणी निर्माण काफ़ी दिलचस्प है। हालाँकि, क्या आप मेरे साथ इसके जैसे ही व्यवहार करना चाहते हैं? टैंसी ने ठंडी हँसी दी। उसके हाथ में रक्तवर्ण की छोटी कृपान दिखाई दी। खून चंद्रमा काटना। टैंसी ने इसे शब्द दर शब्द कहा। भव्य व्यूह पर एक भयानक अर्धचंद्राकार रक्तरंजित कृपान प्रकाश कट गया। लियू यूशेंग की अभिव्यक्ति अतुलनीय रूप से गंभीर थी। उन्होंने बिना कुछ रोके अपने शरीर की सारी सार ऊर्जा को सरणी निर्माण में डाल दिया। टैंसी की चाल की आभा पहले वाले स्लैश से बिल्कुल अलग थी। शक्ति कई गुना अधिक मज़बूत थी। वह जानता था कि केवल इस स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन पर भरोसा करके वह शायद इस कदम का सामना नहीं कर पाएगा। लेकिन इस वक्त उनके पास दूसरा विकल्प भी नहीं था। केवल अपनी पूरी शक्ति से शत्रु का सामना करना था। लेकिन ठीक इसी समय स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन एक बार फिर तेज रोशनी की किरणों के साथ फूट पड़ा। टैंसी की कृपाण रोशनी से टकराते हुए हिंसक लपटों की एक धारा एक बार फिर बाहर निकल गई। समान रूप से मिलान किए गए। लियू यूशेंग ने इस दृश्य को अपनी आँखों के सामने अविश्वास से देखा। टैंसी की कृपाण रोशनी वास्तव में उनके द्वारा अवरुद्ध कर दी गई थी। वाह! बड़ा! यान लिंग अचानक चिल्लाया, स्पष्ट रूप से बहुत उत्साहित था। लेकिन अभी उसके शब्द बोले ही नहीं थे कि उसने देखा कि मिहिर ने अपना सिर थोड़ा हिलाकर उसे न बोलने का इशारा किया। छोटी लड़की बहुत तेज थी और उसने झट से अपना मुँह बंद कर लिया।
लिंगेर, यह हमारा छोटा सा रहस्य है। दूसरों को मत बताना, ठीक है। मिहिर ने प्रेषित किया। छोटी लड़की ने उत्साह से अपना सिर हिलाया, मानो किसी धरती हिला देने वाले रहस्य को छिपा रही हो, वह अंदर से खुद से बेहद खुश थी। बाकी सभी लोगों का मिहिर की हरकत पर ध्यान नहीं गया। केवल यान लिंग नामक छोटी लड़की ने ही इस पर ध्यान दिया। यान जून को इसका मतलब नहीं पता था और वह ज़ोर से चिल्लाया, यान लिंग, तुम यहाँ किसके लिए गड़बड़ कर रहे हो? जल्दी से गाड़ी में वापस जाओ। लड़की ने अपना मुँह बाहर निकाला और तेज़ी से भाग गई। यान लिंग के चले जाने के बाद यान जून ने एक लंबी आह भरी और लियू युशेंग से कहा, बड़े भाई लियू वास्तव में दुर्जेय हैं। यह व्यूह रचना यहाँ तक कि एक पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ भी वास्तव में इसके विरुद्ध शक्तिहीन है। एच हाँ हाँ। क्या पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ? मुझे लगता है कि यह इससे अधिक कुछ नहीं है। लियू यूशेंग ने बड़ी हँसी के साथ कहा, आज क्या हो रहा है? क्या ऐसा हो सकता है कि मैं असामान्य रूप से अच्छा प्रदर्शन कर रहा था और सरणी निर्माण की शक्ति को अधिक ऊंचाई तक बढ़ा रहा था? लियू यूशेंग ने गुप्त रूप से मन ही मन सोचा। एक समय को अभी भी संयोग ही कहा जा सकता है। यदि यह लगातार दो बार हुआ तो यह वह था जो अनजाने में टूट गया। वह संपूर्ण व्यूह रचना का मूल था। केवल वही इतना तेज और भयंकर हमला कर सकता था। टैंसी की अभिव्यक्ति अतुलनीय रूप से उग्र थी। उसे उम्मीद नहीं थी कि यह घटिया व्यूह रचना वास्तव में उसके हमले को रोक सकती है। विशेषकर वह ज्वाला आक्रमण जो अभी अभी अचानक प्रकट हुआ। शुरू से अंत तक की प्रक्रिया अविश्वसनीय रूप से डराने वाली थी। यह वास्तव में उनके ब्लड मून स्लैश के लगभग बराबर था। लेकिन उन्हें विश्वास नहीं था कि भाड़े के एक छोटे से समूह के पास उनसे मुकाबला करने की शक्ति हो सकती है। यदि दूसरे पक्ष के पास वास्तव में यह ताकत होती तो पहले की गई कटौती का उस तरह का प्रभाव बिल्कुल नहीं होता। इन लोगों में कोई विशेषज्ञ तो होगा ही। बात बस इतनी थी कि यह व्यक्ति खुद को उजागर नहीं करना चाहता था, इसलिए उसने उससे निपटने के लिए लियू युशेंग के हाथ का इस्तेमाल किया। ऐसा लग रहा है कि पहले भी यही व्यक्ति कार्रवाई कर रहा था। इस तरह उसने दिल को निगलने वाले कीड़ों को एक बार में ही जला दिया, जिन्हें उसने कड़ी मेहनत से पाला था। टैंसी ने लियू युशेंग की ओर देखा और ठंडी मुस्कान के साथ कहा, केवल आप जैसे बेकार लोगों के आधार पर क्या आप भी मेरे प्रतिद्वंद्वी बनने के लिए उपयुक्त हैं? लियू यूशेंग ने बिना किसी डर के यह जानते हुए कहा कि उसके पास वापस लौटने के लिए कुछ है, है हमारे भाड़े के समूह ने कभी भी व्यक्तिगत ताकत को बरकरार नहीं रखा है, हर कोई एक साथ कठिन बाधाओं को पार कर रहा है, यही एक जीत है। भले ही मैं आपका मेल न करूँ, फिर भी आप हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। नेता शक्तिशाली है। हम सबसे मज़बूत हैं। नेता, हम आपसे प्यार करते हैं। हाँ हाँ हाँ। लियू यूशेंग के शब्दों ने सभी भाड़े के समूह को बहुत प्रोत्साहित किया। भले ही इसका कोई मतलब नहीं था, लेकिन ये सदस्य इस समय भी आत्मविश्वास से भरे हुए थे। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ के प्रति भय पहले से ही वर्तमान में हवा में घुल गया है।
किंवदंतियों के एक पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ को हराना असंभव नहीं लगता था। मिहिर को मन ही मन यह बहुत अजीब लगा। यह लड़का वास्तव में जानता था कि लोगों का दिल जीतने के लिए अवसर का लाभ कैसे उठाया जाए। लेकिन ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप को इस तरह की हद तक स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन तैयार करने में सक्षम होना, यह लियू यूशेंग वास्तव में कोई सरल व्यक्ति नहीं था। यदि टैंसी जैसे किसी विशेषज्ञ से मुलाकात नहीं होती तो लियू यूशेंग के लिए अराजक शैतान सागर के सीमा क्षेत्रों के अंदर और बाहर जाने में बहुत अधिक समस्या नहीं होनी चाहिए। टैंसी को तब तक गुस्सा आया जब तक उसका चेहरा काला नहीं पड़ गया। उसके चेहरे पर चोट का निशान और भी अधिक क्रूर लग रहा था। लेकिन टैंसी ने किसी भी बात पर झगड़ा नहीं किया। अराजक शैतान सागर में इस तरह की जगह बात करने के लिए पूरी ताकत थी। वह इस भाड़े के दल का कुछ नहीं कर सका। कोई और बड़ी बात कहने से भी मामले में कोई मदद नहीं मिली। उसकी नज़र भाड़े के समूह में सभी के चेहरों पर घूम गई। वह उस छिपे हुए विशेषज्ञ को ढूंढना चाह रहा था। जब उसकी नज़र मेहर पर पड़ी तो थोड़ा रुक गई। जीवन और मृत्यु के बीच इतने वर्षों तक झूलते रहने से उनकी ताकत में बड़े पैमाने पर सुधार हुआ। इससे उनकी धारणा भी अत्यंत तीव्र हो गई। जब टैंसी की नज़र पहली बार मेहर पर पड़ी तो उसे लगा कि मेहर बाकियों से अलग है। लेकिन जल्द ही उन्होंने खुद ही अपनी इस सोच का खंडन कर दिया। मेहर का साधना क्षेत्र बहुत कम था और उसकी उम्र भी बहुत कम थी। वह छिपा हुआ विशेषज्ञ होना पूरी तरह से असंभव था। लेकिन मेहर के अलावा उन्हें कोई और संदिग्ध व्यक्ति ही नहीं मिला। आप कहाँ देख रहे हैं? लड़ रहे हो या नहीं? यदि आप नहीं लड़ रहे हैं तो भी हमें अपनी यात्रा जल्दी करनी होगी। लियू यूशेंग ने घमंड से कहा। तांगशी ने लियू यूशेंग पर एक नज़र डाली और ठंडे स्वर में कहा, आज अपने आप को भाग्यशाली समझें। प्रार्थना करो कि तुम मेरे हाथ न लगो। बात खत्म करते ही टैंसी की आकृति हिल गई और वह सबकी आँखों के सामने से गायब हो गया। हाँ हाँ हाँ। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के विशेषज्ञ को हमारे ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप द्वारा पैकिंग के लिए भेजा गया था। इस बार लुओडिंग शहर में लौटने पर हमारे ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप की स्थिति शायद उत्कृष्ट हो जाएगी, लियू यूशेंग ने बड़ी हँसी के साथ कहा। यान जून ने भी हाथ जोड़कर उसे बधाई दी, बधाई हो बड़े भाई लियू। बड़े भाई लियू के लिए पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ को भगाने में सक्षम होने के लिए green sea mercenary group Luoding शहर में नंबर एक भाड़े का समूह होने के लिए पूरी तरह से योग्य है। इसके बाद कोई भी इससे आगे नहीं निकल पाएगा। हाँ हाँ इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इस बार यह अभी भी मालिक यान के लिए धन्यवाद है। यदि आपने इस बार हमें काम पर नहीं रखा होता तो हमारे पास यह मौका नहीं होता। लियू यूशेंग इस समय अविश्वसनीय रूप से उच्च उत्साही और उत्साही थे। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के विशेषज्ञ, वे सभी उनके लिए पौराणिक अस्तित्व थे। किसी को यह जानना होगा कि अराजक शैतान सागर जितने बड़े स्थान पर स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र के कितने लाखों विशेषज्ञ थे। लेकिन पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा में केवल 500 लोगों को दर्ज किया गया। ये 500 लोग स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र के मार्शल कलाकारों में सबसे शक्तिशाली अस्तित्व थे। अफवाहें थीं कि पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञों ने सामान्य चरणहीन लोगों को हराने के लिए लोगों को पार करना कोई मुश्किल काम नहीं था। इससे कोई यह बता सकता है कि पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञों की ताकतें कितनी दुर्जेय थीं।
ऐसे विशेषज्ञ को भगाने में सक्षम होने के लिए ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप को पूरी दुनिया में प्रसिद्ध होने देना पर्याप्त था। वो ऐसा नहीं कि मैं ठंडा पानी डालना चाहता हूं, वो शख्स शायद मिहिर की बात आधी ही बोली गई थी। उसे यान जून ने रोका था। मेरे गुरु, अब और दिव्य भविष्यवाणियां मत करो। घटना के बाद यान जून दहशत से भर गया। जिस क्षण मिहिर ने अभी अभी बोला, उसने तुरंत सभी को बहुत बड़ा भय दे दिया। कुछ भी कहा, आएगा ही। यदि मिहिर का कौवा मुंह बोलता रहा तो उन्हें यह भी चिंता होगी कि यह एक देवता क्षेत्र बिजली घर को खींच लेगा या नहीं। मिहिर ने दो बार अपनी आंखें झपकाईं, यह संकेत देते हुए कि वह अब और बात नहीं करेगा। तभी यान जून ने राहत की सांस ली और अपना हाथ छोड़ दिया। मिहिर ने मासूम चेहरे से कहा, मैं केवल सद्भावनावश आप लोगों को चेतावनी दे रहा था। क्या यह आवश्यक था? जरूरी। यान जून और लियू युशेंग एक स्वर में चिल्लाए। टैंसी को डराते हुए पार्टी अंततः एक बार फिर यात्रा पर निकल पड़ी। इस क्षेत्र के विशेषज्ञ मूल रूप से टैंसी द्वारा मारे गए थे। साथ ही यह और भी अधिक आरामदायक हो गया। वहां झगड़ा करने वाला एक भी व्यक्ति नहीं था। और मिहिर के मुंह से अंतिम वाक्य न निकलने के लिए धन्यवाद कि टैंसी वास्तव में परेशानी खोजने नहीं आया था। लेकिन रास्ते में लियू यूशेंग ने अपनी भावना को 120% तक बनाए रखा ताकि टैंसी के घात का जवाब दिया जा सके। हालांकि मिहिर की बात खत्म नहीं हुई थी, लेकिन उसने इसे दिल पर ले लिया। इस तरह के विशेषज्ञ टैंसी के साथ व्यवहार करते हुए उसने बिल्कुल भी ढील देने की हिम्मत नहीं की। यदि स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन नहीं होता तो वह निश्चित रूप से बिना किसी प्रयास के तुरंत मारा जाता। लेकिन न जाने क्यों टैंसी फिर कभी प्रकट नहीं हुआ। दरअसल ऐसा नहीं था कि टैंसी सचमुच पहले सामने नहीं आए थे। वह हमेशा व्यापारिक कारवां के पीछे पीछे चलता रहता था। एक समय ऐसा भी आया जब वह छिपकर हमला करना चाहता था, लेकिन प्रत्येक गुप्त हमले में वह हमेशा एक हल्की सी दिव्य अनुभूति से डर जाता था। उसकी हरकतें मिहिर की आंखों और कानों से छिप ही नहीं पाती थीं। मिहिर ने उसे केवल दैवीय भावना से बिना सोचे समझे जल्दबाजी में काम न करने की चेतावनी दी थी। तभी टैंसी ने पुष्टि की कि इन व्यापार कारवां में बिल्कुल एक विशेषज्ञ था जिसकी ताकत उससे एक स्तर अधिक थी। दूसरा पक्ष उसकी पहचान उजागर नहीं करना चाहता था, इसीलिए वह उसे चेतावनी देने के लिए इस तरह का तरीका अपनाता था। यदि उसे वास्तव में एहसानों की सराहना करने की कोई समझ नहीं है तो दूसरा पक्ष संभवतः हत्या करने का कदम उठाएगा। टैंसी ने लोगों को मक्खियों की तरह मारा, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि वह मौत से नहीं डरता था। एक चट्टान पर अंडा फेंकना, इस तरह की बात वह ऐसा नहीं करेगा। भले ही मिहिर को तानसी की देखते ही हत्या करने की आदत से नफरत थी, लेकिन वह पांडित्यपूर्ण व्यक्ति भी नहीं था। टैंसी जैसे लोग अराजक शैतान सागर में बहुत प्रचुर मात्रा में थे, उन्हें पूरी तरह से खत्म नहीं किया जा सकता था। चूंकि टैंसी समझदार था, इसलिए मिहिर को उस पर कोई कदम उठाने की परवाह नहीं थी। इसके बाद मिहिर ने गाड़ी में छोड़ने के लिए एक क्लोन बनाने के लिए फियरी का उपयोग किया, लेकिन वह खुद खेती करने के लिए विशाल स्वर्ग पगोडा में प्रवेश कर गया। जिसके बारे में बात करते हुए मिहिर की खेती के दायरे में इन दो वर्षों में काफी तेजी से वृद्धि हुई, लेकिन अवधारणाओं को समझने की गति धीमी हो गई। वहां फुर्सत का समय बिताना कठिन था। मिहिर स्वाभाविक रूप से इसे बर्बाद नहीं कर सकता था। विशाल स्वर्ग स्टेल के चेतना स्थान के अंदर मिहिर की भौहें कसकर सिकुड़ गईं, खुद से बुदबुदाते हुए कहा, यह झुलसा देने वाला सर्वोच्च सच्चा इरादा का अंतिम चरण मुझे कैसे पार करना चाहिए? इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि स्पिरिट ब्रिस्टल वह व्यक्ति इतना शक्तिशाली है।
यह झुलसा देने वाला सच्चा इरादा वास्तव में समझना इतना आसान नहीं है। मेहर पहले ही चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा को समझने के अंतिम चरण पर पहुँच गया था। वह एहसास पहले से ही स्पर्श के भीतर स्पष्ट रूप से सही था। लेकिन मेहर उस छोटी सी बात को समझने में असफल होता रहा। किंवदंतियों में कहा गया था कि जब चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा को चरम सीमा तक विकसित किया जाता है तो यह अजय असंख्य जीवन को भस्म कर सकता है। इससे पता चलता है कि यह परम सच्चा आशय कितना शक्तिशाली था। लेकिन यह चीज़ जितनी अधिक शक्तिशाली थी, स्वाभाविक रूप से इसे समझना उतना ही कठिन था। मेहर कई वर्षों तक इस रास्ते पर आगे बढ़े थे और अपनी वर्तमान सीमा तक पहुँचने से पहले उन्होंने विशाल स्वर्ग स्टेल की मदद ली थी। लेकिन इस अंतिम बाधा को पार करना इतना आसान नहीं था। इस चेतना क्षेत्र के अंदर मिहिर ने न जाने कितनी पीड़ा झेली थी। लेकिन इस अंतिम चरण में वह आशा देखने में असफल होते रहे। मिहिर ने अचानक अपना सिर पीट लिया और अफसोस से बोला, मैं इतना मूर्ख क्यों हूँ? Spirit bristle nine yang divine art की अपनी मार्शल तकनीकों में मूल रूप से अग्नि विशेषता के अंदर सच्चा इरादा शामिल है। स्पिरिट ब्रिस्टल नामक उस व्यक्ति ने सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने से पहले मार्शल तकनीकों का भी प्रशिक्षण लिया था। मैं शॉर्टकट को नजरअंदाज करने और उसे न अपनाने पर ज़ोर देता हूँ, क्या यह पूरी तरह से मूर्खतापूर्ण नहीं है? ऐसा भी था कि मेहर की समझने की क्षमता बहुत ज़्यादा थी। रास्ते में अधिकांश समय वह स्वयं सर्वोच्च सच्चे इरादों को समझने और मार्शल तकनीकों का निर्माण करने में व्यतीत हुआ। अंत में उन्होंने शायद ही कभी spirit bristle nine yang divine art की अपनी साधना पद्धति का उपयोग किया। एक बार जब इस तरह की आदत बन गई तो यह एक गंभीर ठहराव पैदा कर देगी, जिससे मेहर अन्य मार्शल तकनीकों के अच्छे बिंदुओं को सीखने के प्रति उदासीन हो जाएगा। उन्हें इस बात का जरा भी एहसास नहीं था कि आने वाली पीढ़ियाँ पूर्ववर्तियों के कंधों पर खड़ी हैं। एक दिव्य कला के रूप में स्पिरिट ब्रिसल नाइन यांग दिव्य कला की अपनी मार्शल तकनीक की शक्ति साधारण कैसे हो सकती है? मार्शल तकनीकों की इस श्रृंखला को पूर्णता के महान चक्र में प्रशिक्षित करके मेहर का झुलसा देने वाला सच्चा इरादा स्वाभाविक रूप से हासिल किया जाएगा। सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने के लिए मार्शल तकनीकों के साथ चलना इसे हवा से समझने की तुलना में बहुत आसान था। मेहर ने गहरी सांस ली, उनकी चेतना विशाल स्वर्ग स्टेल से बाहर चली गई और उन्होंने spirit bristle nine yang divine art की साधना पद्धति के बारे में विचार करना शुरू कर दिया। पहली चाल एब्सोल्यूट यांग फिंगर से शुरू करते हुए मेहर ने धीरे धीरे मार्शल तकनीकों के विचारों के अनुक्रम के इस सेट को व्यवस्थित किया। वर्तमान में मेहर की हॉट ट्रू इंटेंट और ट्रांसमिशन ट्रू इंटेंट के प्रति समझ के साथ जब उसने इन मार्शल तकनीकों को नए सिरे से समझा तो उसे एक नई समझ मिली। दैवीय कला के एक सेट के रूप में spirit bristle nine yang divine art को मूल रूप से उसी क्रम में पारित किया गया था। इसकी मार्शल तकनीकें स्वाभाविक रूप से रैखिक रूप से भी प्रसारित की गईं। मेहर ने सच्चे इरादे के बारे में अपनी समझ को याद किया और पाया कि मार्शल तकनीकों की इस श्रृंखला ने सच्चे इरादे के विचारों के विकास की ट्रेन का अनुसरण किया और साधना पद्धति के इस सेट का निर्माण किया। चौथा स्तर, स्वर्गीय ज्वाला पांग। पांचवा स्तर, बादल अभिसरण आग। छठा स्तर, उह। शून्य फायर मार्क। मेहर को यह जानकर आश्चर्य हुआ कि spirit bristle nine yang divine art की मार्शल तकनीकों को छठे स्तर तक विकसित करने से पहले ही सर्वोच्च सच्चे इरादे के स्तर तक पहुँच गया था। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि जब तक वह निर्धारित दिनचर्या के अनुसार खेती करता है, उसे अब तक सर्वोच्च सच्चे इरादे का एहसास हो चुका होगा? इस खोज ने मेहर की मुस्कुराहट को कभी खत्म न होने दिया। यह वास्तव में एक खजाने के पहाड़ पर बैठा था, लेकिन यह जानते हुए भी।
मार्शल तकनीकों के अंतिम तीन स्तर, प्रत्येक स्तर सर्वोच्च सच्चे इरादे के तीन चरणों के अनुरूप थे। जब तक मिहिर ने नौ सूर्यों के जलते स्वर्ग के अंतिम गहन अर्थ को पूरी तरह से समझ लिया, तब तक नौवें चरण के चिलचिलाते सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझना स्वाभाविक रूप से कुछ भी मुश्किल नहीं होगा। दरअसल इसका ठीकरा मिहिर पर नहीं फोड़ा जा सकता। स्वॉर्ड दाव में उनकी समझ बहुत मज़बूत थी, जिसके परिणामस्वरूप उन्होंने जो मार्शल तकनीकें बनाई, वे spirit bristle nine yang divine art की चालों से अधिक मज़बूत थीं। बेशक शर्त यह थी कि मिहिर की तलवार दाव के सर्वोच्च सच्चे इरादे की समझ पहले से ही पाँचवें चरण तक पहुँच गई थी। अचानक पीछे मुड़ना, लेकिन वह व्यक्ति उस कम होती रोशनी के नीचे है। एक, मैं आँख मूंद कर आगे बढ़ गया, लेकिन अपने पीछे के दृश्यों को नजरअंदाज कर दिया। मिहिर ने भावुक आह भरते हुए कहा, कोई भी गलती नहीं करेगा। मिहिर के लिए भी ये नामुमकिन था। मिहिर को अपनी समझने की क्षमता पर बहुत भरोसा था, लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि मार्शल दाव में उनकी समझ केवल दस वर्षों के लिए ही शुरू हुई थी। समय के संचय के बिना इन अत्यंत गहन परम सत्य उद्देश्यों को समझना इतना आसान कैसे हो सकता है? यह सच था कि स्पिरिट ब्रिस्टल डिवाइन किंग शक्तिशाली था, लेकिन उसने इस ताव में डूबकर जो समय बिताया वह मिहिर अपने घोड़े को चाबुक मारने पर भी नहीं पा सका। इस लिंक के माध्यम से सोचते हुए मिहिर को अब कोई झिझक नहीं हुई और उसने spirit bristle nine yang divine art की सहायक मार्शल तकनीकों को नए सिरे से विकसित करना शुरू कर दिया। मिहिर ने ढिलाई नहीं बरती। उन्होंने प्रथम स्तर की एब्सोल्यूट यांग फिंगर से खेती शुरू की। यह एक संपूर्ण मार्शल तकनीक प्रणाली थी। किसी भी लिंक के छूटने से पीछे की समझ पर भारी प्रभाव पड़ सकता है। मिहिर के अनुभव और ज्ञान के साथ वह स्वाभाविक रूप से यहाँ गलतियाँ नहीं करेगा। लेकिन जब उन्होंने वास्तव में इस मार्शल तकनीक को विकसित करना शुरू किया, तब भी उन्हें पता चला कि वह चीजों के बारे में बहुत सरलता से सोचते हैं। पहले कुछ स्तरों में मार्शल तकनीकों को मिहिर ने उच्च दक्षता के साथ पूरा किया। इसे निपटाने में उन्हें केवल दो दिन से भी कम समय लगा। लेकिन जब वह छठे स्तर पर पहुंचा तो मिहिर की गति अचानक कम हो गई। शून्य अग्नि मार्ग यह मार्शल तकनीक सर्वोच्च सच्चे इरादे का सफलता बिंदु थी, प्रशिक्षित करना बहुत कठिन है। मिहिर ने बमुश्किल इसे छोटी मोटी उपलब्धि के लिए प्रशिक्षित करने में आधा महीने का समय बिताया। सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने से यह अभी भी एक कदम दूर था, लेकिन वॉइड फायर मार्क की खेती मिहिर की अपनी पहले की समझ से मेल खाती है। इससे अभी भी उसे झुलसा देने वाले सर्वोच्च सच्चे इरादे की गहरी समझ बनी हुई है। वहां अभी भी एक आखिरी अराजकता रत्न है। ऐसा लगता है कि इस अराजकता रत्न का उपयोग किए बिना मैं शायद थोड़े समय के भीतर चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा को समझ नहीं पाऊंगा, मिहिर ने भावुक आह भरते हुए कहा। लॉन्ग टेंग से निकाले गए अराजक रत्न मिहिर अंततः उनका भी उपयोग करने जा रहा था। मिहिर बहुत निर्णायक था और विशाल स्वर्ग स्टेल में अराजकता के रत्न को सीधे फायर करने से पहले उसे ज्यादा झिझक नहीं हुई। जब लोहा गर्म हो तभी वार करें। मिहिर को लगा कि वह पहले से ही सर्वोच्च सच्चे इरादे से केवल एक कदम दूर था। चाकू की धार पर बढ़िया स्टील का उपयोग करने की आवश्यकता होती है। यह अव्यवस्थित रत्न उपयोग करने में अनिच्छा महसूस करने जैसा कुछ भी नहीं। इसके अलावा मिहिर जानता था कि अराजक शैतान सागर में केवल शक्तिशाली ताकत होने से ही वह अपनी सुरक्षा सुनिश्चित कर सकता है। अन्य स्थानों से भिन्न अराजक शैतान सागर जैसी जगह सर्वोच्च सच्चे इरादों को समझने वाले मार्शल कलाकार हर जगह पाए जा सकते हैं।
जब मिहिर ने उनका सामना किया तो उन्हें ज्यादा फायदा नहीं हुआ। इसलिए दूसरे सर्वोच्च सच्चे इरादे की समझ यह उनके लिए अनिवार्य था। अगला नीरस मार्शल तकनीक प्रशिक्षण था। प्रत्येक दिन मिहिर वॉयड फायर मार्क की चालों की श्रृंखला के अनुसार प्रशिक्षण लेगा। यह प्रक्रिया बेहद नीरस थी, लेकिन मिहिर को इसमें आनंद मिला और वह कभी नहीं थके। लेकिन खेती पर ध्यान देने का प्रभाव भी स्पष्ट था। एक महीने के बाद मिहिर के वॉयड फायर मार्क को आखिरकार बड़ी उपलब्धि हासिल हुई। लेकिन सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने में अभी भी कुछ स्तर की उपलब्धि की कमी थी। मिहिर को यकीन था कि जब तक वह पूर्णता के महान चक्र में विकसित होता है, वह निश्चित रूप से सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझ सकता है। अगले तीन महीनों में उन्होंने बिना किसी थकान के खेती की। मिहिर के पास व्यावहारिक रूप से कोई आराम का समय नहीं था। उसकी हालत ऐसी थी मानो वह पागल हो गया हो। आखिरकार तीन महीने बाद एक दिन मिहिर द्वारा शून्य में एक पारदर्शी छाप छोड़ी गई। मिहिर के चेहरे पर सुखद आश्चर्य का भाव उभर आया और उसने कहा, आखिरकार हो गया। झुलसा देने वाला सर्वोच्च सच्चा इरादा वास्तव में अविश्वसनीय रूप से शक्तिशाली। यह अभी अभी पहले चरण से गुजरा है और यह संभवतः मेरे तीसरे चरण के एज्योर डिपर फ्लोटिंग जीरो तलवार से भी अधिक मजबूत होने जा रहा है। खेती की जा रही इस शून्य अग्नि मार्ग की शुरुआत में ही यह एक शानदार पीले रंग का निशान दिखाएगा। जब बड़ी उपलब्धि के लिए खेती की गई तो यह हल्के पीले रंग का निशान था और लॉन्च की गई पारदर्शी छाप वास्तव में पूर्णता के महान चक्र में विकसित किए जा रहे शून्य अग्नि चिन्ह की पहचान थी। अंतः चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा को समझने के लिए मिहिर ने भी इस कदम पर भरोसा किया। नाइन हेवेंस रोड पर कदम रखने से लेकर अब तक लगभग दस साल का समय बीत चुका है। आखिरकार मिहिर को दूसरा सर्वोच्च सच्चा इरादा समझ में आया। उसके हृदय में होने वाली हलचल की कल्पना की जा सकती है। इस चिलचिलाती सुप्रीम ट्रू इंटेंट की समझ एज्योर डिपर फ्लोटिंग जीरो तलवार जितनी त्वरित नहीं थी। मिहिर ने भी इस रास्ते पर बहुत मेहनत की। इस विशाल स्वर्ग स्टेल के स्थान के ठीक अंदर मिहिर को न जाने कितनी बार मौत के घाट उतार दिया गया था। हालांकि यह सच्ची मौत नहीं थी, फिर भी उस तरह का एहसास ऐसा महसूस हुआ जैसे उसने इसका अनुभव किया हो। जिन लोगों में इच्छा शक्ति की कमी थी, उन्हें पागल करने के लिए सिर्फ पीड़ा ही काफी थी, समझने की तो बात ही दूर थी। अब मिहिर द्वारा किए गए कठिन प्रयास आखिरकार वापस आ गए। यह दूसरा सर्वोच्च सच्चा इरादा मिहिर के लिए एक मील का पत्थर सफलता थी, क्योंकि ऐसे कई मार्शल कलाकार थे जो एक सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने में सक्षम थे, लेकिन दो सर्वोच्च सच्चे इरादों को समझने में वह अल्पमत में था। कोई और कारण नहीं, व्यक्ति की ताकत की एक सीमा होती है। व्यक्ति की ऊर्जा सीमित थी। सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने में पहले ही जबरदस्त ऊर्जा खर्च हो चुकी है। ऐसे लोग कैसे हो सकते हैं जिनमें अभी भी दूसरे को समझने की ऊर्जा हो? दूसरे सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने और दैवीय राजा क्षेत्र को प्राप्त करने में सक्षम होने के लिए कोई भी दैवीय क्षेत्र की प्रमुख शक्ति नहीं थी, जिसकी ताकत समान रैंक के लोगों से कहीं अधिक थी। यदि azure deeper floating zero sword की समझ में अभी भी अवसरवादी होने के कुछ तत्व थे, तो इस झुलसाने वाले सर्वोच्च सच्चे इरादे को मिहिर ने धीरे धीरे निर्विवाद रूप से समझा था। इस प्रक्रिया में उन्होंने केवल दस साल का समय बिताया। यदि स्पिरिट ब्रिस्टल डिवाइन किंग को पता होता कि मिहिर को चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा को समझने में केवल दस साल लगे, तो वह निश्चित रूप से तब तक चौंक जाएगा जब तक कि उसका जबड़ा जमीन पर न आ जाए। अभी दो महीने और हैं।
मुझे आश्चर्य है कि स्पिरिट रैंक ड्रैगन वेव के साथ चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा का संयोजन किस प्रकार की शक्ति उत्पन्न करेगा। मिहिर ने काफ़ी उत्साह से कहा। हालाँकि पहले चरण की स्कॉर्चिंग ट्रू इंटेंट की शक्ति मज़बूत थी, लेकिन यह स्पष्ट रूप से अभी तक मिहिर की आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाई थी। उस समय मिहिर ने चिलचिलाती सच्ची मंशा और ड्रैगन लहर के बीच एक संलयन किया और फ्लेम मूवमेंट कार्नेज बनाया। लेकिन फ्लेम मूवमेंट नरसंहार की शक्ति अभी पहले से ही अपर्याप्त थी। जब मिहिर ने वर्तमान में दुश्मनों का सामना किया तो अधिकांश परिस्थितियों में सीधे तौर पर spirit rank coiling dragon heaven devastating palm का उपयोग करना था। अब जब उसने सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझ लिया है, spirit rank coiling dragon heaven devastating palm और चिलचिलाती सर्वोच्च सच्चे इरादे को मिला दिया है तो शक्ति निश्चित रूप से प्रभावशाली होगी। इन बचे हुए दो महीनों में मिहिर ने ये काम करने की योजना बनाई। बिना किसी संदेह के चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा और चिलचिलाती सर्वोच्च सच्ची मंशा coiling dragon heaven devastating palm को मिलाने का कठिनाई स्तर फ्लेम मूवमेंट कार्नेज की तुलना में न जाने कितनी गुना अधिक था। पहले के संलयन को केवल एक संदर्भ के रूप में भी माना जा सकता है। लेकिन फ्लेम मूवमेंट नरसंहार के अनुभव के साथ मिहिर के पास काम करने की एक दिशा थी, जो प्रतिध्वनि थी। उस समय जब उन्होंने स्कोरिंग ट्रू इंटेंट और coiling dragon heaven devastating palm का विलय किया था, तब मिहिर ने अनगिनत मुट्ठियाँ उड़ाने और सच्चे इरादे और मांसल शरीर के प्रतिध्वनि बिंदु को खोजने के बाद केवल फ्लेम मूवमेंट कार्नेज का उपयोग किया था। वर्तमान में वह जो करना चाहता था, वह सर्वोच्च सच्चे इरादे और स्पिरिट रैंक ड्रैगन वेव के प्रतिध्वनि बिंदु को खोजना था। मिहिर ने धीरे धीरे अपनी आँखें बंद कर लीं और इन दो पूरी तरह से अलग अलग विशेषताओं के सफलता बिंदु की तलाश करना शुरू कर दिया। सर्वोच्च सच्चे इरादे और मांसल शरीर वाली मार्शल तकनीकों का विलय शायद केवल मिहिर ही इस तरह का सनकी हो सकता है। साधारण स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र के मार्शल कलाकार सर्वोच्च सच्चे इरादे के बारे में भूल जाते हैं, उनके मांसल शरीर शायद मिहिर जितने शक्तिशाली हज़ारों में से एक भी नहीं थे। लेकिन यह प्रक्रिया सुचारू रूप से आगे नहीं बढ़ पाई। दो महीने के बाद भी मिहिर को प्रतिध्वनि बिंदु नहीं मिला, लेकिन अराजकता मणि का प्रभाव पहले ही खत्म हो चुका था। इस अवधि में मिहिर का साधना क्षेत्र भी चुपचाप द्वितीय स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय में प्रवेश कर गया। मिहिर के पास अपनी भावनाओं को दूर करने और वास्तविकता में लौटने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। मास्टर जी, हम क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी तक पहुँच गए हैं, गाड़ी के बाहर यान जून की बहुत विनम्र आवाज़ ने मिहिर को बुलाया। समझ गया, मिहिर ने शांत भाव से जवाब दिया, उसकी आवाज़ कुछ कर्कश थी। लेकिन जैसे ही वह गाड़ी से उतरा, यान जून डर से उछल पड़ा, मास्टर ये, आपको क्या हुआ? वर्तमान मिहिर की आँखें गहरी धंसी हुई थीं और चेहरा पीला पड़ गया था, जो स्पष्ट रूप से बहुत थका हुआ था। ऐसा लग रहा था मानो उसे कोई गंभीर बीमारी हो गई हो। हालाँकि वास्तव में कुल मिलाकर केवल 20 दिन ही बीते थे, मिहिर को आधे साल से अधिक समय बीत चुका था। इस आधे साल में वह वास्तव में उन्मादी ढंग से खेती कर रहा था और उसने वास्तव में आराम नहीं किया। इस समय एक साथ आराम करते हुए मिहिर के पूरे शरीर में अवर्णनीय थकान थी। कोई चिंता नहीं। मैं एक दिव्य आत्मा साधना पद्धति का विकास कर रहा हूँ। मेरा आत्मबल अत्यधिक थक गया था। थोड़ी देर आराम करो और मैं ठीक हो जाऊँगा। मिहिर ने हाथ हिलाया और लापरवाही से एक कहानी बना दी। यह क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी लोगों का गंतव्य समूह था। यह अराजक शैतान सागर में सबसे दुर्गम शहर था। अराजक शैतान सागर में भले ही लोग किसी शहर में हों, असहमति के एक शब्द पर तलवारें खींचना आमतौर पर देखा जाता था। जब तक यह नरसंहार नहीं होगा, किसी को आपकी परवाह नहीं होगी।
इसलिए बिना ताकत वाले लोगों को अपनी पूंछ अपने पैरों के बीच छिपाकर व्यवहार करना होगा। यह बात करने के लिए कोई नियम नहीं थे। ताकत हर चीज के लिए सर्वोच्च थी। जीवित रहने के लिए मार्शल कलाकारों ने स्वाभाविक रूप से गुट और गिरोह बनाए। यहाँ अकेले रहना बहुत कठिन था। क्लाउड ट्रांजिएंट सिटी बस एक छोटा सा शहर था। आबादी ज्यादा नहीं थी। यह स्थान स्पष्ट रूप से मेहर का अंतिम बिंदु नहीं था। उसका असली उद्देश्य अराजक शैतान सागर का मूल था, वध स्टेप्स। और क्लाउड ट्रांसिएंट शहर में एक ट्रांसमिशन एरे था जो स्लॉटर स्टेप्स की ओर ले जाता था। ट्रांसमिशन एरे के अलावा स्लॉटर स्टेप्स में प्रवेश करने के लिए अभी भी एक अन्य आइटम की आवश्यकता होती है। मिहिर के यहाँ आने का एक मकसद ये भी था। इस नींद में मिहिर तब तक सोया जब तक आसमान में अंधेरा नहीं हो गया और वह बेहोश हो गया, जागने से तीसरे दिन पहले। बाहर निकलते ही मिहिर को पता चला कि माहौल बिल्कुल ठीक नहीं है। मालिक यान, आप लोग, क्या चल रहा है? यान जून की अभिव्यक्ति पानी की तरह गहरी थी। वह वहीं अकेला बैठा रहा और चुप रहा। उसकी आंखों में सचमुच हल्के हल्के आंसू थे। इससे मिहिर को बहुत आश्चर्य हुआ। हालांकि यान जून की मार्शल ताकत बहुत बढ़िया नहीं थी, लेकिन मिहिर की राय में वह बिल्कुल सख्त आदमी था। वास्तव में कौन सी बात उसे अपनी आंखों में आंसू लेकर यहां चुपचाप अकेले बैठने पर मजबूर कर सकती है? यान जून ने मिहिर की बातें बिल्कुल नहीं सुनी, वह अभी भी वहीं घूर रहा था। मालिक यान मिहिर आगे बढ़ा और हल्के से यान जून को थोड़ा सा छुआ। यान जून अचानक चौंक कर जाग गया और बोला, ए मास्टर, ये तुम जाग गए। यान जून को ऐसा लग रहा था जैसे उसने अपनी आत्मा खो दी हो, जिससे मिहिर को बुरा अंदाजा हो गया। मालिक यान, तुम्हें क्या हो गया है? बाकी कहाँ है? मैडम और लिंगेर कहाँ है? मिहिर ने पूछा। जैसे ही यान जून ने सुना, आंसू अनियंत्रित रूप से बहने लगे और उसने सिसकते हुए कहा, लैंगेर she she. Mihir की अभिव्यक्ति बदल गई और उसने कहा, लिंगेर को क्या हुआ? आज सुबह हम सामान सौंपने गए थे। शुआंगेर और लिंगेर सराय में पीछे रह गए। शुआंगेर बस थोड़ी देर के लिए चला गया, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी, उम्मीद नहीं थी। यहां तक कहते हुए यान जून का गला रुंध गया और वह वास्तव में अब और जारी नहीं रख सका। मिहिर की अभिव्यक्ति थोड़ी कम हो गई और उसने कहा, लिंगेर गायब हो गया। यान जून ने बड़े दुख के साथ कठिनाई से अपना सिर हिलाया। कई साल पहले उन्होंने इस क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी में अपनी बेटी को भी खो दिया था। नतीजा यह हुआ कि अपनी बेटी की जान बचाने के लिए बमुश्किल प्रबंध करने से पहले उन्होंने अपनी सारी संपत्ति दे दी। तब से यान जून ने अपनी बेटी की बार बार होने वाली पुरानी बीमारी का इलाज करने के लिए, अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए पैसे कमाए। उन्होंने यह नहीं सोचा था कि कई वर्षों के समय अंतराल के बाद वास्तव में वही दृश्य एक बार फिर सामने आया। मिहिर भी इस छोटी सी बच्ची यान लिंग से बहुत प्यार करता था। उसने नहीं सोचा था कि वास्तव में उसके जीवन में इतनी असफलताएं होंगी। इससे उनके मन में करुणा की भावना जागृत हो उठी। एक क्षण चुप रहकर मिहिर ने पूछा, मालिक यान, पहले घबराओ मत, मुझे उस समय की स्थिति के बारे में बताएं। लेकिन यान जून ने अपना हाथ हिलाया और कहा, कोई विशेष स्थिति भी नहीं है। शुआंगेर बस थोड़ी देर के लिए चली गई, फिर जब वह घर लौटी तो लिंगेर जा चुकी थी। वस्तुतः पिछली बार के समान ही मैंने पहले ही बड़े भाई लियू से अनुरोध किया था कि वे बाहर जाएं और खोजें, लेकिन आधा दिन पहले ही बीत चुका है, कोई खबर ही नहीं है।
मिहिर की आंखें चमक उठीं और उसने पूछा, बिल्कुल पिछली बार जैसा। क्या आप जानते हैं कि पिछली बार लिंगेर पर किसने घात लगाकर हमला किया था या नहीं? यान जून ने फिर से अपना सिर हिलाया और कहा, हमने उस व्यक्ति का असली चेहरा बिल्कुल नहीं देखा। वह बस हमें पृथ्वी सार क्रिस्टल को निर्दिष्ट बिंदु तक पहुंचाता है। हमने एक बच्चे के रोने की आवाज सुनी और लिंगेर को खोजने गए। चारों ओर देखने के लिए पृथ्वी सार क्रिस्टल लंबे समय से बिना किसी निशान के गायब हो गए थे। यान जून का वर्णन सुनकर मिहिर सोच में पड़ गया। पिछली बार दूसरा पक्ष स्पष्ट रूप से पहले से ही बंधक को मारने की योजना बना रहा था। यह सिर्फ इतना था कि दूसरे पक्ष को यह उम्मीद नहीं थी कि लिंगेर का जीवन वास्तव में इतना दृढ़ था, कई वर्षों तक जबरदस्ती कायम रहा, जिसके परिणामस्वरूप अंत में मिहिर द्वारा पूरी तरह से इलाज किया गया। यदि यह सिर्फ अपहरण और ब्लैकमेलिंग होता तो दूसरे पक्ष के तरीके शायद पिछली बार की तरह ही कट जाते। ठीक उसी समय जब वे बात कर रहे थे, लियू युशेंग तेजी से अंदर आए। मालिक यान, मेरे भाई पहले ही पूछताछ कर चुके हैं और उनके पास लिंगेर की कोई खबर नहीं है। लेकिन लियू युशेंग झिझके। यान जून ठिठक गया और अचानक बोला, लेकिन क्या क्या यह हो सकता है? लियू यूशेंग ने अपना सिर हिलाया और कागज की एक पर्ची सौंपी। जब यान जून ने इसे प्राप्त किया और देखा तो उसकी अभिव्यक्ति में भारी बदलाव नहीं आया। मिहिर ने इसे पीछे से साफ देख लिया। कागज की पर्ची पर लिखा था, आज आधी रात को शहर के उत्तर में गोदाम, एक अरब पृथ्वी सार क्रिस्टल। केवल यान जून को अकेले आने की अनुमति है। एक हाथ में पैसा दो, दूसरे हाथ में व्यक्ति। दरअसल पिछली बार की विधि से वही पैटर्न। यह ऐसा था जैसे किसी ने जानबूझकर यान जून पर नजर डाली हो, ताकि वास्तव में उस पर दो बार एक ही विधि का उपयोग किया जा सके। बिना किसी संदेह के यह उसी व्यक्ति द्वारा किया गया था। मेरिडियन को नुकसान पहुंचाने के उस कौशल से मिहिर यह भी बता सकता था कि दूसरा पक्ष बेहद ताकतवर ताकत वाला एक मार्शल आर्टिस्ट था। मिहिर चुपचाप भीड़ से निकलकर सड़कों पर आ गया। एक घंटे के बाद मिहिर ने हाथ में छोटी सी धूप लेकर खेलते हुए मुस्कुराते हुए कहा, मैंने नहीं सोचा था कि मुझे तुम्हें दोबारा इस्तेमाल करना पड़ेगा। मिहिर ने अपने हाथ में जो पकड़ रखा था वह वास्तव में आत्मा मार्गदर्शक धूप थी, जिसका उपयोग उस समय लुएर को खोजने के लिए किया जाता था। लेकिन इस बार उन्होंने जिस आत्मा मार्गदर्शक धूप को परिष्कृत किया वह उस समय की तुलना में कहीं अधिक उच्च गुणवत्ता वाली थी। आत्मबल के प्रति इसकी धारणा भी अधिक तीव्र थी। वह धीरे धीरे लिंगेर के कमरे में आया, धक्का देकर दरवाजा खोला और पाया कि लिन शुआंग वर्तमान में लिंगेर की एक वस्तु को पकड़े हुए अंदर था। मिहिर ने एक आह भरी और लिन शुआंग से कहा, अब दुखी होने की जरूरत नहीं है मैडम, मेरे पास लिंगेर को खोजने का एक तरीका है। लिन शुआंग मूल रूप से राख के चेहरे वाला था, वस्तुतः उसकी आंखों में जीवन का कोई लक्षण नहीं था। मिहिर की बातें सुनकर वह तुरंत उछल पड़ी और उसने मिहिर की बाह पकड़ ली। ऐसा लग रहा था मानो वह पागल हो और उसने कहा, मास्टर ये आ क्या आपने जो कहा वह सच है? मिहिर ने अपना सिर हिलाया और कहा, दरअसल मुझे पहले से ही कुछ अनुमान थे। बात बस इतनी है कि मुझे अभी भी इसकी थोड़ी पुष्टि करनी है। महोदया, क्या आपके पास ऐसे कपड़े हैं जो लिंगेर अक्सर पहनते हैं?
इसे मुझे उपयोग करने के लिए उधार दे दो। लिन शुआंग की आँखें अंतः जीवन से चमक उठीं और उसने जल्दी से सिर हिलाया और कहा, बस एक मिनट, मास्टर ये। मैं इसे तुरंत आपके लिए ले आऊँगा। जल्द ही लिन शुआंग कपड़ों का एक छोटा और उत्तम टुकड़ा लेकर आया। मिहिर ने आत्मा मार्गदर्शन धूप के साथ इसे सीधे प्रज्वलित किया। उसी समय मिहिर के दिल में हल्की सी हलचल हुई और उग्र उसके सामने प्रकट हो गया। उग्र, आप आत्मा मार्गदर्शक धूप का अनुसरण करें और देखें कि वे लिंगेर को कहाँ छिपा रहे हैं। हाँ बड़े भाई। अग्निमय ने आदेश प्राप्त किया और कमरे से खुशबू की एक किरण के साथ आग की लपटों में बदल गया। यह दृश्य देखकर लिन शुआंग अवाक रह गए। फेरी के चले जाने के बाद मेहर ने लिन शुआंग से कहा, वास्तव में मेरा मानना है कि आपके और मालिक यान के दिल में भी कुछ अनुमान है है ना? उस व्यक्ति को छोड़कर आपको लगता है कि आप उकसाने का जोखिम नहीं उठा सकते, इसलिए आप बहुत अधिक सोचने को तैयार नहीं थे। इस बार लिंगेर को बचाते हुए आपको और मालिक यान को अब इस गंदी स्थिति में शामिल नहीं होना चाहिए। अराजक शैतान सागर के बाहर आजीविका के अन्य साधन लेकर आए। मेहर को अराजक शैतान सागर के खून खराबे और क्रूरता के बारे में गहराई से पता था। पूर्ण मार्शल शक्ति के बिना किसी के परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करने का कोई तरीका नहीं था। जीविकोपार्जन की इस प्रकार की यात्रा व्यापार पद्धति अत्यधिक मुनाफे की तरह लगती थी, लेकिन वास्तव में यह केवल पैसा बनाने वाली मशीनों को बिखेरना और खड़ा करना था। जीवन और मृत्यु पर अधिकार अभी भी अन्य लोगों के हाथों में नियंत्रित था। यान जून के बारे में भूल जाइए, यहाँ तक कि लियू यूशेंग जैसे दिग्गज भी संभवतः दूसरी पार्टी के मुकाबले के नहीं थे। शहर के एक गुप्त स्थान पर तीन आदमी एक छोटी लड़की पर नजर रख रहे थे। उनमें से एक ने हल्का कवच पहना हुआ था, वह लंबा और सुडौल था। जाहिर है वह इन तीन लोगों के नेता थे। मिलॉर्ड, इस लड़की का व्यवहार अच्छा नहीं है। आइए हम उसकी अच्छी देखभाल करें। मार्शल आर्टिस्टों में से एक ने छोटी लड़की के चेहरे पर जोरदार तमाचा मारते हुए कहा। मार खाने के बाद छोटी लड़की में और संघर्ष करने की हिम्मत नहीं हुई, लेकिन वह जिद्दी नजर अपनी संपूर्णता में प्रदर्शित हुई। वह व्यक्ति जिस लड़की के बारे में बात कर रहा था वह वास्तव में यान लिंग थी जो लापता हो गई थी। यान लिंग फिलहाल एक कुर्सी पर बंधा हुआ था और लगातार संघर्ष कर रहा था। उसने नाराजगी से भरकर तीनों लोगों को घूरकर देखा। पिछली बार अपहरण होने के बाद भी वह छोटी थी और उसे कुछ भी महसूस नहीं हुआ, लेकिन इन कुछ सालों की पीड़ा ने उसके जीवन को नर्क से भी बदतर बना दिया। इस बिंदु ने यान लिंग को उसी उम्र के लोगों की तुलना में अधिक परिपक्व बना दिया। इसलिए इन लोगों द्वारा अपहरण किए जाने पर यान लिंग को उनसे बेहद घृणा थी। हल्के कवच पहने उस व्यक्ति ने यान लिंग की ओर देखा, उसकी आँखें संदेह से भर गईं और वह बुदबुदाया, उस समय मैंने स्पष्ट रूप से इस लड़की के मेरिडियन को अलग करने के लिए पल्स सेवरिंग डिवाइन पाम का उपयोग किया था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि कई वर्षों के समय अंतराल के बाद वह वास्तव में ठीक हो जाएगी। सचमुच अकल्पनीय। बाकी दो लोगों के हाव भाव बदल गए और उन्होंने कहा, बिल्कुल नहीं, ठीक है। Milord's pulse severing divine palm की शक्ति अविश्वसनीय है। एक छोटी लड़की के बारे में भूल जाओ, यहाँ तक कि एक युद्धानुभवी मार्शल कलाकार भी इसका सामना नहीं कर सकता है। यह लड़की संभवतः कैसे ठीक हो सकती है?
क्या महामहिम ने गलत पहचान की होगी? उस व्यक्ति ने अपना हाथ लहराते हुए कहा, शायद मैं इस लड़की को गलत पहचान लूँगा, लेकिन इसके माता पिता को मैं गलत नहीं पहचानूँगा। कुछ उत्कृष्ट लोग जो यात्रा व्यापार के लिए क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी में आते हैं, मैं उन्हें अपने हाथों की हथेली की तरह जानता हूँ। यान जून उनमें से सबसे उत्कृष्ट हैं। उस समय उस सौदे ने उसकी सारी बचत लगभग खत्म कर दी। मैंने नहीं सोचा था कि कई सालों के बाद उन्होंने फिर से काफी संपत्ति जमा कर ली है। हे हे तो क्या? क्या वे सिर्फ सुअर नहीं हैं जिन्हें महामहिम पाल रहे हैं? एक बार मोटे हो जाने पर उन्हें काटना। यहाँ इस लड़कियों के रहते हुए क्या हम अब भी डरेंगे कि यान जून आज्ञाकारी रूप से प्रस्तुत नहीं होगी? एक मार्शल आर्टिस्ट ने कहा। ओह, यह सच है। इन मोटे सुअरों को धन्यवाद कि मैं अपनी वर्तमान ताकत पाने में सक्षम हूँ। अब यह सीट फेजलेस दायरे से केवल एक कदम दूर है, हल्के कवच वाले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने कहा। बधाई हो मिलोड, बधाई हो मिलोड। मिलॉर्ड पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के विशेषज्ञ हैं। एक बार जब आप चरणहीन क्षेत्र में प्रवेश कर लेंगे तो आपकी भविष्य की संभावनाएँ असीमित हो जाएँगी। उस समय स्वाभाविक रूप से आप लाभ के बिना नहीं रहेंगे। जब दो लोगों ने यह सुना तो वे दोनों खुशी से झूम उठे। हल्के कवच वाला वह अधेड़ उम्र का व्यक्ति वास्तव में पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा का विशेषज्ञ था। माथतों में से एक ने अपना शरीर झुकाया और पूछा, मिलॉर्ड, इस लड़की को कैसे निपटाया जाए? हल्के कवच वाले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने क्रूर मुस्कान के साथ कहा, पिछली बार पल्स सेवरिंग डिवाइन पाम ने उसे नहीं मारा था। मैं नहीं मानता कि इस बार भी यह उसे नहीं मार सकता। इस बार मैं उसकी सभी शिरोबिंदुओं को अलग करने जा रहा हूं। देखो वह अब भी कैसे जीवित रहती है। टकराना, टकराना, टकराना। मिलॉर्ड इस अधीनस्थ को रिपोर्ट करने के लिए एक महत्वपूर्ण मामला है। तभी दरवाजे के बाहर अचानक जोर जोर से खटखटाने की आवाजें आने लगीं। हल्के कवच वाले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने अपनी भौहें सिकोड़कर कहा, अंदर आओ। एक माथत ने दरवाजा धकेला और अंदर आ गया। हल्के कवच पहने हुए अधेड़ उम्र के व्यक्ति के सामने आते हुए उसने घबराहट में कहा, मिलॉर्ड, हालात खराब हैं। कोई कोई तुम्हें चुनौती देना चाहता है। हल्के कवच वाले अधेड़ उम्र के व्यक्ति की भौहें ऊपर उठ गईं और उसने जोर से हँसते हुए कहा, मुझे चुनौती दो। हाँ हाँ हाँ। वास्तव में इतने साल हो गए हैं जब किसी ने इस तरह मौत की तलाश करने की हिम्मत की है। क्या वह नहीं जानता कि यह क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी का सिटी लॉर्ड पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा पर चार सौ तिरसठवें स्थान पर एक विशेषज्ञ है? यह चुनौती देने वाला वह व्यक्ति महज एक दूसरे स्तर का स्वर्ग ज्ञानोदय प्राप्त युवक है। एक पल के लिए झिझकने के बाद अधीनस्थ ने कहा, क्या दूसरे स्तर का स्वर्ग ज्ञानोदय हमारे भगवान जी यिंग को चुनौती देने का साहस करता है? क्या यह कोई ऐसा व्यक्ति है जो शिकायत कर रहा है कि उसका जीवनकाल बहुत लंबा है और वह जीने से थक गया है? हाँ हाँ, क्या मजाक। भले ही क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी एक छोटा शहर है, लॉर्ड जी यिंग की प्रतिष्ठा दूर दूर तक जानी जाती है। यह गुंडा निश्चित रूप से मूर्ख है।
जब तक कोई इसके बारे में थोड़ा पूछताछ करेगा, वे इस तरह की मूर्खतापूर्ण बात भी नहीं करेंगे। ऐसा लग रहा था कि दोनों अधीनस्थों ने एक बहुत ही प्रफुल्लित करने वाला चुटकुला सुना है, दोनों ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। जी यिंग समेत खुद भी हल्की सी मुस्कान दी और तीनों अधीनस्थों से कहा, आप लोग उस व्यक्ति को ध्यान से देखें। मैं जाऊँगा और पहले उस बदमाश का सिर काट डालूँगा। हाँ महामहिम। तीनों लोगों ने अपनी सहमति व्यक्त की। अराजक शैतान सागर का नियम था कि कोई भी शहर के स्वामी को चुनौती दे सकता था। जब तक किसी के पास शहर के स्वामी को मारने की ताकत है, वे उसकी जगह ले सकते हैं। इसके अलावा, जब तक कोई चुनौती देता है, तब तक शहर के स्वामी को चुनौती स्वीकार करनी होगी, जब तक कि एक पक्ष की हत्या न हो जाए। तार्किक रूप से कहें तो इस तरह के नियम के तहत शहर के स्वामी को बदला जाना अक्सर होना चाहिए। लेकिन वास्तव में क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी के सिटी लॉर्ड जी यिंग पहले से ही एक दशक से अधिक समय से इस पद पर थे। जब उन्होंने यह पद संभाला तो स्वाभाविक रूप से ऐसे बहुत से लोग थे जो असहमत थे और उन्हें चुनौतियाँ दे रहे थे। लेकिन अंत में बिना किसी अपवाद के वे सभी उसके द्वारा मारे गए। धीरे धीरे उन्हें चुनौती देने का साहस करने वाले लोग कम होते गए और समय बीतने के साथ साथ जी यिंग की ताकत और भी मज़बूत होती गई। बाद तक जी यिंग पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ बन गई। तब से किसी ने भी उसे चुनौती देने की हिम्मत नहीं की। आज सचमुच अप्रत्याशित था, यह कई वर्षों में पहली बार था। जी यिंग के चले जाने के बाद तीनों माथतों को दीवार के कोने से उगते हुए एक छोटे कमल के फूल का पता नहीं चला। मिहिर चुपचाप सिटी लॉर्ड मैनर के सामने बैठ गया, ध्यान करने के लिए अपनी आँखें बंद कर ली, चुपचाप जी यिंग के आने का इंतज़ार करने लगा। जी यिंग को चुनौती देने वाला कोई और नहीं बल्कि मिहिर ही था। लिन शुआंग की उम्मीदों के विपरीत मिहिर तुरंत नहीं गया और लिंगेर को बचाया। इसके बजाय वह सीधे सिटी लॉर्ड मैनर आए और सबके सामने जी यिंग को चुनौती दी। मास्टर ये अपनी लौकी में क्या बेच रहा है? वह महज एक कीमियागर है। क्यों? उसने जाकर सिटी लॉर्ड she को चुनौती क्यों दी? सिटी लॉर्ड जी एक पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ हैं। अपनी ताकत से चुनौती देना क्या वह मौत की तलाश नहीं है? क्या उसने पहले यह नहीं कहा था कि वह मालिक यान को उसकी बेटी ढूँढने में मदद कर रहा था? जब तक वह यहाँ चुनौती देने नहीं आए, उन्होंने खोज कैसे की? ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप और यान जून पति पत्नी सभी यहाँ देख रहे थे। ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप के सभी सदस्य इशारे कर रहे थे, स्पष्ट रूप से मिहिर की हरकतों से बहुत हैरान थे। लिन शुआंग ने अपने पति का हाथ कसकर पकड़ लिया और उसके चेहरे पर चिंतित भाव दिखाते हुए कहा, पति, मास्टर ये ने कुछ अनुमान लगाया होगा और लिंगेर की ओर से खुलकर बोलना चाहता है। लेकिन लेकिन, यान जून की अभिव्यक्ति बहुत बदसूरत थी। हालाँकि वह पहले कभी जी यिंग से नहीं मिला था, लेकिन क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी में चुपचाप यान लिंग का अपहरण करने में सक्षम होने के लिए जी यिंग के अलावा और कौन हो सकता था? सिटी लॉर्ड जी यिंग स्पष्ट रूप से सबसे बड़ा संदिग्ध था। लेकिन अगर वह जानता भी था तो भी वह कुछ भी करने में असमर्थ था। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के नंबर चार विशेषज्ञ पूरी तरह से ऐसे नहीं थे जिनसे वह निपट सकते थे। अकेले रहने दें कि सिटी लॉर्ड मैनर में अभी भी कई विशेषज्ञ थे। यान जून ने शुरू में ही अपने भाग्य से इस्तीफा दे दिया था और पिछले कुछ वर्षों में अपनी सारी बचत जी यिंग के लिए निकाल ली थी। उसे उम्मीद नहीं थी कि मिहिर वास्तव में बाहर भाग गया और सिटी लॉर्ड जी यिंग को अपने दम पर चुनौती दी। आखिरकार यान जून इसे बर्दाश्त नहीं कर सका और मिहिर के सामने आकर आग्रह करने लगा, मास्टर ये, मुझे पता है कि आपके इरादे अच्छे हैं।
लेकिन जी यिंग पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के अनुभवी विशेषज्ञ हैं। उसकी ताकत अथाह है। शहर के स्वामी को चुनौती देते हुए यह निर्धारित करना होगा कि कौन रहता है और कौन मरता है। आप लिंगेर के लिए ऐसा कर रहे हैं, हम पति पत्नी जीवन भर दोषी महसूस करेंगे। मास्टर ये, हम पति पत्नी लिंगेर का इलाज करने के लिए पहले से ही आपके बहुत आभारी हैं। लेकिन यह जी यिंग उसे वास्तव में उकसाया नहीं जा सकता। अब जल्दी जाओ, क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी छोड़ दो, जितना आगे जाओगे उतना अच्छा होगा। लिन शुआंग ने भी आग्रह किया। लेकिन उसकी आवाज अभी धुंधली भी नहीं हुई थी कि हल्के कवच पहने एक अधेड़ उम्र का आदमी जो हवा में उड़ रहा था, मेहर के सामने उतरा। हाँ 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 मेरी सहमति के बिना जी यिंग की, अगर आप लोग जाना भी चाहें तो भी आप नहीं जा सकते, चूँकि आपने चुनौती पेश की है, आपको मृत्यु के प्रति जागरूकता होनी चाहिए। जाना? आप लोग कहाँ जा सकते हैं? जी यिंग ने अहंकारपूर्वक कहा। जब यान जून ने जी यिंग को देखा तो उसकी आँखें आग उगलना चाहती थीं। वह इसे अब और बर्दाश्त नहीं कर सका और बोला, जी यिंग, क्या वह तुम ही थे जिसने लिंगेर का अपहरण कर लिया था? यान जून ने मूल रूप से सोचा था कि जी यिंग इससे इनकार करेगी। उसे उम्मीद नहीं थी कि जी यिंग वास्तव में जोर से हंसेगी और कहेगी, तो क्या हुआ यदि हाँ, क्या पृथ्वी सार क्रिस्टल जो मैं तैयार करना चाहता हूँ? आपको चेतावनी न देने के लिए मुझे दोष न दें। भले ही कोई मूर्ख है जो इस सीट को चुनौती दे रहा है, एक बार समय पूरा हो जाने पर मैं आपकी बेटी को भी वैसे ही भेज दूँगा। यह मत सोचो कि यह गुंडा समय खरीद सकता है। जी यिंग द्वारा इसे खुले तौर पर स्वीकार करने से यान जून और भी क्रोधित हो गया। यदि वह इस बात से आशंकित न होता कि दूसरे पक्ष की ताकत बहुत अधिक प्रबल है, तो वह वास्तव में इस समय ऊपर जाकर अपनी जान जोखिम में डालना चाहता। आप, आपको और मुझे कोई शिकायत नहीं है, आप मुझे बार बार निशाना क्यों बनाना चाहते हैं? यान जून ने आक्रोशपूर्वक निंदा की। जी यिंग ने यान जून को दयनीय दृष्टि से देखा और तिरस्कारपूर्वक कहा, क्यों? हाँ हाँ हाँ, क्या मजाक है? क्या आप नहीं जानते कि आप इस समय किस प्रकार की जगह पर हैं? यह स्थान अराजक शैतान सागर है। इस बादल क्षणिक शहर में मैं राजा हूं। तुम्हारा सब कुछ मेरा है। कुछ मात्र पृथ्वी सार क्रिस्टल को क्या माना जाता है? मैं आपको लक्ष्य नहीं बना रहा हूं, बल्कि आप सभी को लक्ष्य कर रहा हूं, इन यात्रा व्यापार व्यापारियों को। आप लोग चौंका देने वाला मुनाफा कमाने के लिए अराजक शैतान सागर के संसाधनों का उपयोग करते हैं। चूँकि यह मामला है, मैं आप सभी को इकट्ठा होने देता हूं, तब तक प्रतीक्षा करें जब तक आप मोटे न हो जाएँ, फिर वध करें और खाएँ। इसके साथ गलत क्या है? इस तरह का बहाना बाहरी दुनिया में बहुत बेतुका हो सकता है, लेकिन इस क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी में इसे समझना बहुत कठिन नहीं था। ये बात आसपास और देखने वाले लोगों के हाव भाव से पता चल रही थी। उन्होंने यान जून की ओर बहुत दयापूर्ण दृष्टि नहीं डाली। इसमें अधिक उदासीनता और अवमानना थी। यहाँ कोई केवल मेमने के रूप में ही समाप्त हो सकता है, जिसके बारे में अन्य लोग बिना ताकत के बात करते हैं।
यहाँ कभी भी बात करने का कोई कारण नहीं था। इस क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी में जी यिंग की ताकत सबसे शक्तिशाली थी, इसलिए उसने जो कुछ भी किया वह सही था। उसने अपहरण की कार्रवाइयां क्यों की? इसका कारण यह था कि घास न हिलाई जाए और सांप को डरा न दिया जाए, ताकि इन व्यापारियों को जमा होने के लिए कुछ और समय मिल सके। यान जून तब तक क्रोधित था जब तक कि वह पूरी तरह कांप नहीं गया, लेकिन उसकी आंखों में निराशा के भाव झलक रहे थे। उन्होंने मूल रूप से सोचा था कि पृथ्वी सात क्रिस्टल सब कुछ व्यवस्थित कर सकते हैं। हालांकि वह गलत था। इतने सालों तक वह महज एक मेमना था जिसे दूसरों ने पालने के लिए खुला छोड़ दिया था। बात सिर्फ इतनी थी कि वह, यह मेमना, मोटा था और वह दूसरी बार जी यिंग द्वारा वध किया जा रहा था। तुम, तुम्हारे पास जो कुछ भी है, मेरे पास आओ। आप एक छोटी लड़की के साथ उसके हाथ में हथियार न होने पर क्यों व्यवहार करना चाहते हैं? उस समय लिंगेर अभी भी कपड़े पहने हुए एक बच्चा था। कहते हुए लिन शुआंग कांप उठी। जी यिंग ने अपना मुंह सिकोड़ लिया और तिरस्कारपूर्वक कहा, बेबी, अराजक शैतान सागर में ताकत न होना मूल पाप है। यहाँ कोई दया नहीं है, केवल ताकत है। आप सभी इतने वर्षों तक अराजक शैतान सागर में रहे हैं और वास्तव में इस बिंदु से देख भी नहीं सकते। मूर्ख, आप शैतान। बड़े भाई लियू, मैं अपनी सारी संपत्ति आपको देता हूं। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि आप मेरे लिए इस राक्षस को मारने में मदद करें। यान जून अब इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता था और वह अपनी सारी संपत्ति का उपयोग जी यिंग के जीवन के लिए जुआ खेलने के लिए करना चाहता था। यान जून स्वयं भी एक स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र था, लेकिन जी यिंग के सामने वह बहुत कमजोर था। वे दोनों पति पत्नी एक साथ हमला करना संभवतः जी यिंग का मुकाबला नहीं कर सकते थे। वे पैसे का उपयोग केवल कार्य करने के लिए ही कर सकते थे। लियू यूशेंग की अभिव्यक्ति बहुत बदसूरत थी। उन्होंने यह नहीं सोचा था कि लिंगेर के लापता होने में वास्तव में जी यिंग शामिल होगी। हालांकि उसने पहले स्पिरिट प्रोफाउंड यूनिटी फॉर्मेशन का उपयोग करके टैंसी को डरा दिया था, जी यिंग का सामना करते हुए जिसकी ताकत एक स्तर अधिक थी, लियू यूशेंग झिझक रहे थे। मालिक यान, ऐसा नहीं है कि मैं, लियू यूशेंग, मौत का सामना करने के बजाय जीवन से चिपक जाता हूं। बात बस इतनी सी है। मैं वास्तव में उसका मुकाबला नहीं कर सकता। आपका पैसा, अगर मैं यह नौकरी करता हूं तो मेरे पास कमाने के लिए जीवन है, लेकिन मेरे पास खर्च करने के लिए जीवन नहीं है, लियू यूशेन ने बेबसी से कहा। जिस क्षण ये शब्द बोले गए, यान जून और लिन शुआंग जोड़ी की सारी ताकत खत्म हो गई, अनजाने में दो कदम पीछे गिर गए। ग्रीन सी मर्सिनरी ग्रुप उनकी सबसे बड़ी निर्भरता थी, लेकिन लियू यूशेंग भी कोई कदम उठाने को तैयार नहीं था। उसे अब भी क्या आशा थी? जब जी यिंग ने स्थिति देखी तो उसे खुद पर और भी अधिक गर्व हुआ और जोर से हंसते हुए कहा, मैंने पहले ही कहा था, यह क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी मेरी दुनिया है, जी यिंग की। एक छोटा सा भाड़े का समूह मेरा क्या बिगाड़ सकता है? हम अगर आप समझदार हैं तो पैसा तैयार करके ठिकाने पर भेज दें। शायद आप अभी भी अपनी उस प्यारी बेटी को देख सकें। हालांकि बात करने से पहले तब तक प्रतीक्षा करें जब तक मैं इस कचरे का निपटान न कर दूं। कितने साल हो गए, कितने साल हो गए जब किसी ने इस सीट को चुनौती देने की हिम्मत की। जी यिंग ने मिहिर की ओर चमकती निगाहों से देखा, वह बहुत उत्साहित थी।
जब से वह पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा पर चढ़ा, किसी ने उसे चुनौती नहीं दी। उसे उम्मीद नहीं थी कि आज वास्तव में कोई था जो उसे अभ्यास करने के लिए गेट तक ले आया था। हालाँकि उसकी ताकत थोड़ी कमज़ोर थी, लेकिन बंदरों को चेतावनी देने के लिए मुर्गे को मारना ही काफ़ी था। मिहिर ने साइड में कुछ भी नहीं बोला। यह यान जून पति पत्नी को अराजक शैतान सागर की क्रूरता के बारे में बताने के लिए था। इस तरह का पैसा कमाना वाकई आसान नहीं था। पर्याप्त ताकत के बिना अंत में यह केवल छलनी से पानी खींचने जैसा होगा। मिहिर ने अपनी भौहें थोड़ी ऊपर उठाई और मुँह खोलते हुए कहा, पूरी बकवास कही गई है। मैं तुम्हें पहले ही तुम्हारे रास्ते पर भेज सकता हूँ। क्या आप एब्सोल्यूट किल टोकन स्वयं सौंप रहे हैं या आप चाहते हैं कि मैं स्वयं इसे लेने आऊँ? जी यिंग स्तब्ध रह गया और उसने मिहिर की ओर ऐसे देखा जैसे वह किसी मूर्ख को घूर रहा हो और उसने कहा, आप जैसे लोगों को भी मेरा एब्सोल्यूट किल टोकन चाहिए। वापस जाओ और अगले सौ वर्षों तक प्रशिक्षण लो। यह एब्सोल्यूट किल टोकन मिहिर का क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी में आने का दूसरा उद्देश्य था, क्योंकि केवल इस एब्सोल्यूट किल टोकन को रखने से ही कोई स्लॉटर स्टेप्स में प्रवेश कर सकता है। नहीं तो उतावलेपन से अंदर घुसने पर नामोनिशान मिट जाएगा। प्रत्येक शहर के स्वामी के पास एक एब्सोल्यूट किल टोकन था। स्लॉटर स्टेप्स में प्रवेश करने के लिए एब्सोल्यूट किल टोकन प्राप्त करने के लिए इसे केवल शहर के स्वामी को मारकर ही पूरा किया जा सकता है। यदि मौजूदा शहर का स्वामी स्लॉटर स्टेप्स में प्रवेश करता है तो स्लॉटर स्टेप्स अगले शहर के स्वामी के लिए एक और टोकन भेजता है। निःसंदेह, यह प्रक्रिया एक और रक्तरंजित संघर्ष होगी। यान जून की जोड़ी अपने होश खो बैठी थी। अचानक मिहिर की बात सुनकर वे चौंके बिना नहीं रह सके। वे जल्दी से मिहिर को पकड़ने के लिए आगे बढ़े और बोले, मास्टर, ये आप हमारे परिवार के हितैषी हैं। हम आपको अपना जीवन व्यर्थ बर्बाद होते नहीं देख सकते। आपकी दयालुता, शुआंगेर और मैं इसे ध्यान में रखेंगे। बात बस इतनी सी है, हम इसे अगले जन्म में ही चुका सकते हैं। यह सुनकर मिहिर मुस्कुराया और कहा, मालिक यान बहुत ज़्यादा चिंता कर रहा है। मैं सबसे पहले एब्सोल्यूट किल टोकन के लिए इस क्लाउड ट्रांसिएंट सिटी में आया था। बात सिर्फ़ इतनी है कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि लिंगेर को इस तरह की घटना का सामना करना पड़ेगा। चूँकि यह मामला जी यिंग द्वारा किया गया था तो दो चीज़ों को एक में मिलाना मुझे बहुत सारी परेशानी से बचाता है। मम्मा, लिंगेर ने पिछले कुछ वर्षों में जो दर्द झेला है, उसे इसका बदला खून से चुकाना चाहिए। यान जून स्तब्ध रह गया और बुदबुदाया, लेकिन लेकिन, वह एक पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ है, तुम सिर्फ़ एक कीमियागर हो। उसे हराना नामुमकिन है। मिहिर ने हल्के से यान जून के कंधे को दो बार थपथपाया और कहा, मेरा मानना है कि इस बार आपको स्पष्ट रूप से देखना चाहिए था कि अराजक शैतान सागर किस तरह की जगह है। मेरे द्वारा लिंगेर को बचाने के बाद आपके तीन लोगों के परिवार को यह जगह छोड़ देनी चाहिए और फिर कभी यहाँ नहीं आना चाहिए। यह जगह ऐसी जगह नहीं है जहाँ आप लोगों को आना चाहिए। बेशर्म शेखी बघारने वाला मूर्ख। आप पहले ही अपनी जान गंवाने जा रहे हैं और आप अभी भी लोगों को बचाने जाना चाहते हैं, जी यिंग ने हँसते हुए कहा। मिहिर के शांत रवैये ने जी यिंग को बहुत नाराज़ कर दिया। किसी कार्य को करने की भी एक सीमा होती है है ना? पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ को चुनौती देने वाला द्वितीय स्तर का स्वर्ग ज्ञानोदय अराजक शैतान सागर में इस तरह की चीज़ पहले कभी नहीं हुई थी। पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञों के लिए वे हमेशा दूसरों को चुनौती देने के लिए दायरे को पार करते रहे हैं।
इससे पहले कब उन्हें दूसरों द्वारा चुनौती दी गई थी? यान जून अभी भी कुछ कहना चाहता था, लेकिन मिहिर की सार ऊर्जा ने उसे हल्का सा धक्का दे दिया। उन्हें और लिन शुआंग दोनों को तुरंत एक तरफ धकेल दिया गया। यान जून स्तब्ध होने से खुद को नहीं रोक सका। वह एक heaven enlightenment realm martial artist भी थे। यहाँ मिहिर द्वारा धकेले जाने के कारण वास्तव में उसके पास प्रतिकार करने की थोड़ी सी भी ताकत नहीं थी। मिहिर अपनी पीठ के पीछे हाथ रखकर खड़ा था और उसने उदासीनता से कहा, क्या आपकी पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा रैंकिंग आपके मुंह से शेखी बघार रही थी? बहुत बकवास। जी यिंग की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई और उसने कहा, बदबूदार लड़के, तुम बहुत बुरी तरह मरोगे। एक हिंसक हत्या का इरादा भड़क उठा जो लगभग साकार हो गया। आसपास मौजूद दर्शक इस हत्या के इरादे को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सके और जल्दी से पीछे हट गए और फैल गए। पहले से ही कई वर्षों से जी यिंग को कार्रवाई करते नहीं देखा है। उसकी ताकत पहले से भी अधिक है। उनकी हत्या का इरादा ठोस हो गया है। ऐसा लगता है कि स्लॉटर सुप्रीम ट्रू इंटेंट में उनकी समझ पहले से और बेहतर हो गई है। कोई आश्चर्य नहीं कि उनकी पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा रैंक इन कुछ वर्षों में बिना रुके बढ़ी। ऐसा लगता है कि वह पहले से ही चरणहीन दायरे से दूर नहीं है। जी यिंग को चुनौती देने वाला यह लड़का सीधे तौर पर मौत को दावत दे रहा है। जी यिंग की स्थिति को वास्तविक युद्ध परिणामों का उपयोग करके लड़ा गया था। हालांकि उन्होंने कई वर्षों तक कोई कार्रवाई नहीं की थी, लेकिन उनकी ताकत स्पष्ट रूप से लगातार बढ़ रही थी। इस समय तक जब जी यिंग ने एक बार फिर सबके सामने अपनी ताकत का प्रदर्शन किया, तो कोई भी मेहर के बारे में बिल्कुल भी आशावादी महसूस नहीं कर रहा था। स्लॉटर ट्रू इंटेंट एक ऐसी अवधारणा थी जिसे अराजक शैतान सागर के मार्शल कलाकारों ने सार्वभौमिक रूप से समझा था। वध की संकल्पना भी एक उच्च कोटि का सर्वोच्च सच्चा आशय था। जब चरम सीमा तक खेती की गई तो यह चिलचिलाती अवधारणा से बिल्कुल भी कमतर नहीं थी। अत्यधिक ऊंचे दायरे में अभ्यास करने के बाद मार्शल आर्टिस्ट द्वारा जारी अवधारणा पर भरोसा करके कोई भी प्रतिद्वंद्वी की मानसिक स्थिति को भ्रमित कर सकता है और फिर वहां से पहला हमला कर सकता है। मिहिर अपनी पीठ के पीछे हाथ रखकर तूफान के बीच में बड़े आराम से खड़ा था, बहुत शांत दिख रहा था। वध का सच्चा इरादा बहुत मजबूत था, लेकिन जी यिंग की समझ के आधार पर यह मिहिर को जरा सा भी हिलाने में असमर्थ था। यह दृश्य देखकर जी यिंग के हाव भाव भी थोड़े बदल गए। ऐसा लगता है कि इस लड़के में भी शोर मचाने की हिम्मत करने की क्षमता नहीं थी। ची जी यिंग की आकृति अचानक फूट पड़ी। उसके हाथ में मौजूद तलवार वास्तव में विचित्र तरीके से गायब हो गई। छायारहित तलवार। जी यिंग की छायाहीन तलवार अंततः एक बार फिर प्रकट हुई। वह बिना किसी निशान के अपनी तलवार निकालता है। इसकी थाह लेना बिल्कुल कठिन है। मैं विश्वास नहीं कर सकता कि उसने हमला करते ही यह जानलेवा चाल अपनाई थी। जैसे ही जी यिंग हिली, कोई तुरंत सदमे में चिल्लाया। मिहिर ने धीरे से अपनी आंखें बंद कर लीं, उसका पूरा व्यक्तित्व हृदय की तरह मोनोलिथ हृदय क्षेत्र में प्रवेश कर गया और अपने हाथ की हथेली की तरह आसपास के सभी परिवेश को जान गया। क्लैंक! धातु के टकराने की तेज आवाज आई। मिहिर और जी यिंग संपर्क में आने पर अलग हो गए। दरअसल मिहिर को कई दर्जन कदम पीछे खदेड़ दिया गया था। इस लड़के ने वास्तव में अपने मांसल शरीर की शक्ति का इस्तेमाल जी यिंग के साथ आमने सामने की झड़प के लिए किया था। उसका मांसल शरीर कितना शक्तिशाली है।
इतनी तेज तलवार चली, उसने इसे कैसे देखा? कोई आश्चर्य नहीं कि इस लड़के ने जी यिंग को चुनौती देने का साहस किया। पता चला कि उसकी ताकत वास्तव में इतनी शक्तिशाली थी। लेकिन ऐसा लगता है कि वह अभी भी जी यिंग का मुकाबला नहीं कर पाया है। एक कदम नीचे जी यिंग ने एक भी मांसपेशी नहीं हिलाई, जबकि मिहिर को कई दर्जन कदम पीछे जाना पड़ा। जो भी श्रेष्ठ था, उसका तुरंत निर्धारण कर दिया गया। अरे, कोई आश्चर्य नहीं कि तुम इतने अहंकारी थे। पता चला कि आपका मांसल शरीर पहले से ही इस स्तर तक विकसित हो चुका है। हालाँकि आपका मांसल शरीर कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। मरने के लिए तैयार। जी यिंग ने ठंडी हँसी दी। उसने तलवार घुमाकर फिर आक्रमण किया। क्लैंक क्लैंक क्लैंक। पलक झपकते ही दोनों लोग कई दर्जन राउंड तक युद्ध करते रहे। टकराना। जी यिंग ने अपना पैर उठाया और अचानक मिहिर की छाती पर ज़ोर से प्रहार किया, जिससे वह सीधे दूर जा गिरा। मास्टर ये। यान जून पहले से ही आश्चर्य से गूँगा हो गया था। उसने नहीं सोचा था कि मिहिर वास्तव में अभी भी इतना दुर्जेय मार्शल पथ विशेषज्ञ था। जी यिंग जैसे विशेषज्ञ से जूझते हुए वह वास्तव में थोड़ी नुकसानदेह स्थिति में था। लेकिन इस कदम ने यान जून को डरा दिया। मिहिर बिल्कुल ठीक लग रहा था। अपने पैरों पर रेंगते हुए और अपने शरीर पर धूल को थपथपाते हुए उसने कहा, बुरा नहीं, थोड़ा दिलचस्प है। दोबारा। जी यिंग का पैर ठीक मिहिर की छाती पर पड़ा और वह फ़िलहाल खुद से खुश था। यह देखकर कि मिहिर बिल्कुल ठीक लग रहा था, उसकी अभिव्यक्ति बदसूरत होने से नहीं रह सकी। यह पैर उसने ज़्यादा पीछे नहीं रखा। दरअसल मिहिर को कोई चोट नहीं आई थी। दुर्जय मांसल शरीर, यह रक्षा भी हास्यास्पद रूप से शक्तिशाली थी। ऐसा लगता है कि केवल वध अवधारणा ही मिहिर की रक्षा को तोड़ सकती है। हम लड़के, अगली बार तुम इतने भाग्यशाली नहीं होगे। जी यिंग ने अपनी तलवार लहराई और मिहिर के साथ फिर से लड़ते हुए फिर से हमला किया। जी यिंग की वध अवधारणा हर जगह फैल गई, चरम सीमा तक हिंसक। इसकी तुलना में मिहिर तेज हवाओं और मूसलाधार बारिश में एक जिद्दी चट्टान की तरह था, चाहे तूफ़ान कितना भी भयंकर क्यों न हो, वह फिर भी चट्टान की तरह मजबूती से खड़ा रहा। बात सिर्फ़ इतनी थी कि समझदार नज़र वाले लोग बता सकते थे कि मिहिर अभी भी नुकसान में है। जी यिंग मिहिर से निपटने के लिए अपनी वध अवधारणा का उपयोग करना चाहता था, लेकिन हर बार मिहिर ने बड़ी चतुराई से इसे टाल दिया। हालाँकि भले ही मिहिर ने महत्वपूर्ण हिस्सों को टाल दिया, लेकिन पूरी प्रक्रिया के दौरान उसकी दुर्दशा बहुत खराब रही। एक हज़ार बार संघर्ष करने के बाद भी उसे पहले ही काफ़ी बाहरी घाव झेलने पड़े। हे हे, भले ही आप धातु का एक टुकड़ा हो, आप इस दर पर गंभीर चोटों से मर जाएँगे। जी यिंग बहुत धैर्यवान थी। चूँकि मिहिर समय को खींचना चाहता था, इसलिए वह देखना चाहता था कि कौन समय बर्बाद कर सकता है। लेकिन मिहिर इस बात से बेखबर था। उसने अभी भी अपनी मुट्ठियाँ बिना रुके लहराई, जी यिंग को अपनी सांस लेने का कोई मौका नहीं दिया। मास्टर, ये अब और मत लड़ो। यदि तुम लड़ते रहे तो तुम मर जाओगे। यान जून वास्तव में अब और नहीं देख सका और किनारे पर चिल्लाया। हाँ हाँ, तुम बहुत भोले हो। इस बिंदु पर क्या सिटी लॉर्ड जी अभी भी उसे जीवित छोड़ देगा? लेकिन सिटी लॉर्ड जी को इस हद तक मजबूर करने में सक्षम होने के लिए वह पहले से ही पर्याप्त रूप से गौरवान्वित हो सकता है, जी यिंग के अनुयायियों में से एक ने बड़ी हँसी के साथ कहा। मूर्ख, यह एक मौत का मुकाबला है।
जब तक एक पक्ष मर नहीं जाता, यह बंद नहीं होगा। यह लड़का वास्तव में सिटी लॉर्ड जी को चुनौती देने की अपनी क्षमता को अधिक महत्व दे रहा है। यदि वह मर जाता है तो यह उसके लिए भी सही काम करता है। यह देखकर कि मिहिर पराजित होने वाला था, सभी ने मिहिर द्वारा अपनी ताकत को अधिक आंकने के प्रति तिरस्कारपूर्ण व्यंग्य किया। शुरू से लेकर अब तक मिहिर हमेशा निष्क्रिय रूप से मार सहने की स्थिति में रहा है। जीत की कोई संभावना नजर ही नहीं आ रही थी। हालांकि मिहिर की ताकत सभी की उम्मीदों से अधिक थी, लेकिन यह बहुत स्पष्ट था कि जी यिंग के साथ अंतर बहुत बड़ा था। उन्हें स्वाभाविक रूप से पता नहीं चला कि अभी से जी यिंग की अभिव्यक्ति तेजी से गंभीर हो गई है। मिहिर का बल और भी अधिक बढ़ गया। प्रत्येक मुक्का एक विशाल हथौड़े की तरह था, जिसमें जबरदस्त प्रभाव बल था। जी यिंग में वास्तव में इसका सामना न कर पाने के कुछ लक्षण थे। इसके अलावा मिहिर के उतरने के हर मुक्के से जी यिंग का पूरा शरीर ऐसा महसूस हुआ मानो वह आग की लपटों से जल रहा हो। जबरदस्त प्रभाव बल और दहन की शक्ति ने उनके पूरे व्यक्तित्व को बेहद अभ्यस्त बना दिया। अचानक जी यिंग की पुतलियां सिकुड़ गईं। मिहिर का यह मुक्का सचमुच उसकी आंखों के सामने से गायब हो गया। बूम! यह केवल एक जोरदार धमाका सुनने के लिए था। जी यिंग का शरीर तोप के गोले की तरह सीधे जमीन पर गिरा दिया गया था। मिहिर का मजाक उड़ाने वाली आवाजें अचानक बंद हो गईं। उन्होंने इस दृश्य को अविश्वास से देखा, उनका दिमाग एक पल के लिए भी इसके चारों ओर खुद को लपेटने में सक्षम नहीं था। अभी यह स्पष्ट रूप से जी यिंग थी जिसने पूर्ण पहल पर कब्जा कर लिया था। वह पलक झपकते ही क्यों हार गया? यह यहाँ क्या हो रहा है? जी यिंग स्पष्ट रूप से इस लड़के को चौतरफा दबा रही थी। उसका अचानक ऐसा हाल कैसे हो गया? एक पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ वास्तव में एक अज्ञात और नामहीन दूसरे स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र से हार जाता है। यह बहुत अविश्वसनीय है। जी यिंग को अचानक चोट लगने से हर कोई अविश्वसनीय रूप से स्तब्ध रह गया। जाहिर है जी यिंग ने मिहिर को चौतरफा दबा दिया था और वह जल्द ही हारने वाला था। अचानक कैसे पलट गई कहानी? जी यिंग अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए संघर्ष कर रही थी और अविश्वसनीय रूप से दुखी दिख रही थी। उसने खुद को देखने के लिए अपना सिर नीचे कर लिया। जो हल्का कवच उसने पहले पहना हुआ था, वह वास्तव में मिहिर ने एक मुक्के से बर्बाद कर दिया था और पहले से ही पूरी तरह से अपना कार्य खो चुका था। जिसका अर्थ यह भी था कि यदि मिहिर ने उसे एक और मुक्का मारा तो उसे निश्चित मृत्यु का सामना करना पड़ेगा। अभी जीवन और मृत्यु का मोड़ यह हल्का कवच ही था जिसने उसकी जान बचाई। यह हल्का कवच उन्होंने भारी कीमत खर्च करके हासिल किया था। यह उनके जीवन की रक्षा के लिए था। उसे उम्मीद नहीं थी कि मिहिर केवल एक मुक्के से उसे चकनाचूर कर देगा। पहले के मुक्के को याद करते हुए जी यिंग के दिल में अभी भी डर बना हुआ था। उस पर लगा हल्का कवच एक उच्च श्रेणी का गहन कृत्रिम कवच था। वास्तव में मिहिर के मुक्के से यह अमान्य हो गया। कोई कल्पना कर सकता है कि पहले मिहिर के मुक्के की ताकत कितनी भयानक थी। किसी को पता होना चाहिए कि मरम्मत से परे एक उच्च श्रेणी के गहन कलाकृति कवच को नष्ट करना तलवार को तोड़ने की तुलना में बहुत अधिक कठिनाई का स्तर था। कवच के अलावा अभी भी मार्शल कलाकार की सुरक्षात्मक सार ऊर्जा थी। मिहिर ने न केवल जी यिंग की सुरक्षात्मक सार ऊर्जा को सीधे नष्ट कर दिया, बल्कि अवशिष्ट बल ने एक उच्च श्रेणी के सुरक्षात्मक कवच को भी नष्ट कर दिया। यह झटका बहुत भयानक था।
जी यिंग ने मेहर की ओर देखा, उसकी आंखों में अत्यधिक भय दिखाई दे रहा था। आप आप वास्तव में मुझ पर अपनी चाल का परीक्षण कर रहे थे। इस बिंदु पर अगर जी यिंग को अभी भी यह समझ में नहीं आया कि मेहर केवल उसे अपने कौशल का अभ्यास करने के लिए एक लक्ष्य के रूप में मान रहा था, तो वह बहुत मूर्ख होगा। लड़ाई में मेहर की मुठ मारने की तकनीक और भी मजबूत हो गई, वह और अधिक कुशल हो गई, जिसके परिणामस्वरूप उसने पीछे से भयानक मुक्का मारा। उस मुक्के की शक्ति एक फेजलेस रियलम मार्शल कलाकार को नष्ट करने में बिल्कुल सक्षम थी। दूसरे स्तर का स्वर्ग ज्ञानोदय क्षेत्र और वह एक चरणहीन क्षेत्र मार्शल कलाकार को खत्म करने के लिए एक प्रमुख साधना क्षेत्र को पार कर सकता है। यह किस प्रकार की अवधारणा थी? यह सच है कि पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा के मार्शल कलाकार मजबूत थे, लेकिन जब वे दूसरे स्तर के स्वर्ग ज्ञानोदय में थे तो ऐसी विकृत ताकत होना भी संभव नहीं था। हवा में मेहर काफी चिथड़े चिथड़े दिखाई दे रहा था, परंतु उसका मांसल शरीर अत्यंत शक्तिशाली था। जी यिंग के हमले से उन्हें कोई खास चोट नहीं आई। यह सुनकर मिहिर ने लापरवाही से कहा, तुम बहुत मूर्ख नहीं हो। आपका धन्यवाद, मेरे वॉयड ड्रैगन शैडो पंच में आखिरकार महारत हासिल हो गई। यह चाल वॉयड फायर मार्क और ड्रैगन वेव से मिलकर बनी चाल थी। इस चाल का परीक्षण करने के लिए उन्होंने जी यिंग को इसलिए चुना क्योंकि वह काफी मजबूत थे। बेशक मिहिर के पास एज्योर डिपर फ्लोटिंग जीरो तलवार पर भरोसा करके जी यिंग को मारने की ताकत थी। जी यिंग की अभिव्यक्ति अतुलनीय रूप से बदसूरत थी, लेकिन मिहिर के प्रति उसका डर चरम पर पहुंच गया। आप वह मुक्का अभी उसमें जो था वह वास्तव में झुलसा देने वाला सर्वोच्च सच्चा इरादा था। क्या? उन दोनों ने एक हजार चालों का आदान प्रदान किया और यह वास्तव में सिर्फ वह लड़का था जो अपनी चालों का परीक्षण कर रहा था। बहुत भयानक। वास्तव में किसी की चाल का परीक्षण करने के लिए पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ का उपयोग करने का साहस करें। यह लड़का कितना आश्वस्त है। जी यिंग ने अभी क्या कहा? झुलसा देने वाला सर्वोच्च सच्चा इरादा। यह क्या यह सर्वोच्च सच्चा इरादा नहीं है जिसे केवल स्पिरिट ब्रिसल डिवाइन किंग ही समझ सकता है? यह लड़का, उसने यह कैसे किया? मेहर और जी यिंग की बातचीत ने आसपास के मार्शल कलाकारों को स्तब्ध कर दिया। उन्होंने पहले भी सोचा था कि मिहिर एक भी झटका नहीं झेल पाएगा। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि मिहिर पूरी तरह से जी यिंग को कोई महत्व नहीं देगा। चालों का परीक्षण करने के लिए पृथ्वी नरसंहार उद्घोषणा विशेषज्ञ का उपयोग करने का साहस करने के लिए मिहिर के पास पूर्ण आत्मविश्वास होना चाहिए। भले ही उसने उस नई महारत वाली चाल का उपयोग नहीं किया हो, मिहिर के पास जी यिंग को भी मारने की क्षमता थी। हालांकि मिहिर सिर्फ दूसरे स्तर का स्वर्ग ज्ञानोदय था। जी यिंग की ओर देखते हुए मिहिर ने उदासीनता से कहा, कम से कम आपके पास कुछ अंतर्दृष्टि तो है। अब मैं तुम्हें तुम्हारे रास्ते पर भेज सकता हूँ। बात खत्म हुई, मिहिर का चेहरा हिल गया। वह जी यिंग को एक मुक्के से खत्म करने की योजना बना रहा था। डटे रहो, यदि तुम मुझे मारने का साहस करोगे तो वह छोटी लड़की भी निश्चित रूप से मर जाएगी। क्या आप उसे बचाना नहीं चाहते? मैं देखना चाहता हूं कि तुम उसे कैसे बचाते हो। जी यिंग ने ठंडी मुस्कान के साथ कहा।
यान जून के पति और पत्नी जी यिंग के साथ मिहिर के रिश्ते के बारे में लंबे समय से स्पष्ट रूप से पूछताछ की गई थी। यान लिंग का अपहरण मूल रूप से यान जून से एक बड़ी रकम वसूलने के लिए किया गया था, लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी कि अंत में यह वास्तव में उसका सुरक्षात्मक आकर्षण बन गया। इससे जी यिंग खुद से अविश्वसनीय रूप से प्रसन्न हुई। यान लिंग के साथ मिहिर बिल्कुल भी कोई कदम उठाने की हिम्मत नहीं करेगा। इन शब्दों को सुनकर यान जून पति और पत्नी के चेहरे बदल गए और उन्होंने गुस्से से कहा, जी यिंग, तुम बेशर्म हो। जी यिंग ने हंसी से गरजते हुए कहा, हा हा हा, बेशर्म। जीतने वाला राजा बन जाता है और हारने वाला डाकू। बेशर्म यह शब्द अराजक शैतान सागर में बिल्कुल लागू नहीं है। लड़के, चूंकि तुम्हें एब्सोल्यूट किल टोकन चाहिए तो क्या तुमने नीचे डूबने की तैयारी कर ली है? क्या आप अपना जीवन चाहते हैं या उस छोटी लड़की का जीवन? स्वयं ही कोई एक चुने। मिहिर जमीन पर उतरा और उसने जी यिंग की ओर दयनीय दृष्टि से देखा और फीकी मुस्कान के साथ कहा, अगर मैं तुम्हें मारना चाहता हूं तो मुझे कोई नहीं रोक सकता। जी यिंग मिहिर की जबरदस्त गति से प्रभावित हुई और वास्तव में अनजाने में कई कदम पीछे हट गई। दांत पीसते हुए उसने कहा, क्या तुम्हें अब उस छोटी बच्ची के जीवन और मृत्यु की कोई परवाह नहीं है? मिहिर मुस्कुराया और भीड़ की ओर इशारा करते हुए बोला, क्या आप जिस छोटी लड़की के बारे में बात कर रहे हैं? मिहिर ने जिस दिशा की ओर इशारा किया था उसका पता लगाते हुए और उसकी ओर देखते हुए जी यिंग की अभिव्यक्ति में भारी बदलाव नहीं आया। उसके पैर कमजोर हो गए और उसका पूरा शरीर जमीन पर गिर गया। यह यह कैसे संभव है? भीड़ में एक युवक एक छोटी बच्ची को गोद में लिए हुए था। यान लिंग के अलावा वह छोटी लड़की कौन हो सकती है? जब यान जून पति और पत्नी ने यान लिंग को देखा तो वे अपनी आंखें मलने से नहीं रोक सके क्योंकि उनमें अविश्वास की झलक दिखाई दे रही थी। एलिंगर, पापा माँ। फेरी यान लिंग को ले गया और यान जून पति और पत्नी के सामने आया और उसने उसे लिन शुआंग को लौटा दिया। दंपत्ति के आंसू छलक पड़े। लिंगेर, यह सब पिता और मां की गलती थी जिसके कारण तुम्हें कष्ट सहना पड़ा। तीनों का परिवार एक दूसरे के कंधे पर सिर रखकर फूट फूट कर रोया। टकराना। मिहिर ने जरा भी संकोच नहीं किया और जी यिंग को साफ सुथरा करके खत्म कर दिया। अंतिम सुरक्षात्मक आकर्षण खत्म होने के कारण जी यिंग विरोध करने का साहस भी नहीं जुटा सकी। मिहिर ने हाथ बढ़ाकर इशारा किया। जी यिंग की लाश से एक टोकन उड़कर उसके हाथ में आ गया। जैसे ही उसने उसे पकड़ा, एक पागल ने क्यूई को मारने के लिए सिर पर हमला कर दिया। टोकन पर लाल रंग का मार डालो शब्द लिखा हुआ था। यह टोकन एब्सोल्यूट किल टोकन था। इसके साथ मिहिर स्लॉटर स्टेप्स में प्रवेश करने और रक्त और वध से भरी यात्रा शुरू करने में सक्षम होगा। एक गुरु को स्वीकार करने के लिए खून टपकता हुआ बेहद शक्तिशाली हत्या क्यूई का विस्फोट मिहिर के शरीर में प्रवेश कर गया और मिहिर की चेतना के समुद्र पर हमला कर दिया। एक पल में ऐसा लगा मानो मिहिर अंतहीन कत्लेआम में गिर गया हो। वास्तव में उसके पास अपने आसपास के सभी लोगों को मार डालने का आवेग था। थोड़ी सी भी झिझक के बिना मिहिर ने हार्ट लाइक मोनोलिथ हार्ट दायरे में प्रवेश किया। इसने हत्या के इरादे को तुरंत दबा दिया। महज हत्या का इरादा मिहिर के दिल को मोनोलिथ की तरह कैसे हरा सकता है? इस वक्त मिहिर की एक एक हरकत पर सभी की पैनी नजर थी। जब सभी ने देखा कि उसने वास्तव में मौके पर एक गुरु को स्वीकार करने के लिए खून टपकाया है, तो वे सभी तब तक चौंक गए जब तक कि वे अपना मुंह बंद नहीं कर सके। एब्सोल्यूट किल टोकन में अत्यंत तीव्र हत्या का इरादा निहित था। एक भी दुर्घटना मार्शल आर्टिस्ट को हत्या मशीन में बदल सकती है।
जब आम लोगों को यह एब्सोल्यूट किल टोकन प्राप्त हुआ तो उन सभी को एकांत में प्रवेश करने के लिए किसी के बिना एक जगह मिल जाएगी। मिहिर जैसा अहंकारी कौन होगा? लेकिन उन्होंने स्पष्ट रूप से देखा कि मिहिर की आंखें केवल एक पल के लिए धुंधली थीं, फिर उनमें स्पष्टता आ गई। यह नवारोहित नगर स्वामी बहुत भयानक था।